दस का नोट, बीस का नोट, पचास का नोट, सौ का नोट, पाँच सौ का नोट, दो सौ का नोट, दो हज़ार का, पहले हज़ार का नोट होता था, पता है वो हट गया, फिर दो हज़ार का आया, अब दो हज़ार का भी हट रहा है। इनको भी जवानी चढ़ी होगी, ये भी मॉडर्न हुए होंगे, पहले पैदा हुए होंगे, बड़े हुए होंगे, फिर इनमें जवानी आई होगी। भैया ये कुरकुरे दे दो, और आपने जेब में से बीस का नोट निकाल के दिया। वो कहता मैं नहीं लेता ये नोट, है मैं नहीं लूंगा, मुझे कुछ इसके बदले कुछ दो, और मैं ये क्यों एक्सेप्ट करूं, क्या है इसमें ऐसा? जब उसको जूते नहीं चाहिए होंगे तो मुझसे गेहूं कैसे ले लोगे? हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का science and fun 9th 10th 11th के यूट्यूब चैनल पे, जहां हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो मैं आपकी एजुकेटर रीमा घई इस चैनल पे आपको पढ़ाती हूँ SST. तो आज मैं आपके लिए, जो आप कब से कमेंट्स में लिख रहे थे कि मैम money and credit का वन शॉट ले आओ मैम, तो बस आपकी जो भी you know command होती है वो मेरे लिए ऑर्डर होता है, एंड वो ऑर्डर मैं पूरा करने आ गई हूँ आपके लिए वन शॉट में money and credit, यानी कि इकोनॉमिक्स का तीसरा चैप्टर लेके। दो चैप्टर्स ऑलरेडी मैं इसी चैनल पे करा चुकी हूँ, वो आप चेक कर सकते हैं। अब इस वीडियो में आपको क्या मिलने वाला है ये सुन लीजिए, तभी आप टिकेंगे। तो इस वीडियो में हम complete money and credit chapter खत्म कर देंगे, ए टू जी पूरा कंप्लीट NCERT Explanation करेंगे। साथ ही साथ NCERT में जितने भी बीच-बीच में सवाल आते हैं पर्पल बॉक्स में, वो भी हम करेंगे। NCERT क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे, और बीच में जो भी केस स्टडी आती हैं, स्वप्ना जी आती हैं, सलीम जी आते हैं, वो भी करेंगे। हम आज चेक भरना भी सीखेंगे। तो इस चैप्टर में जो भी बारीकी से NCERT में लिखा हुआ है वो each and everything, every figure, every box we are going to do in this lecture. तो बस अंत तक बैठना है, सारे क्वेश्चंस करने हैं, क्योंकि आपको शायद पता नहीं है, आपके सीनियर्स ये बात जानते हैं जो लास्ट ईयर हमसे पढ़ के गए हैं, कि मैं जो क्वेश्चन बोलती हूँ वो एग्जाम में ज़रूर आता है, ज़रूर आता है। तो इसके लिए स्टे ट्यून्ड, पहले चैप्टर कर लेते हैं, फिर क्वेश्चंस की बात करते हैं। तो जल्दी से शुरू कर लेते हैं money and credit. सबसे पहले अपनी प्रथा को निभाते हुए हम बात कर लेते हैं इस चैप्टर के नाम के बारे में कि मनी क्या होती है। तो सबको पता है यार, बाप बड़ा ना भैया जी, सबसे बड़ा रुपया। तो हर जगह पैसा पैसा करती है, क्यों पैसे पे तू मरती है। सभी पैसों पे मरते हैं यार, क्योंकि पैसों के बिना जीवन इज लाइक अधूरा। पैसों के बिना जीवन अधूरा, इज्जत नहीं है यार जमाने में। पैसा है तो बड़ी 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 बातें, पैसा है तो लंबी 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 रातें हैं ना भाई। तो बहुत सारी चीज़ें हैं पैसों के ऊपर तो जो हम बात कर सकते हैं, लेकिन इस चैप्टर में हम वही बात करने जा रहे हैं जिसके, जिसके लिए आप पढ़ रहे हो, जिसके लिए हम पढ़ा रहे हैं, जिसके लिए ये दुनिया काम कर रही है, पैसा।
और दूसरा इसका जो पार्ट है चैप्टर का वो है क्रेडिट, यानी कि उधार। उधार हम देते भी हैं, उधार हम लेते भी हैं। आपने भी उधार लिया होगा दोस्त से रिक्शा पे जाने के लिए या एक पैटीज खाने के लिए, है ना भाई, या एक बर्गर खाने के लिए। तो उधार हम छोटे-छोटे स्केल पे भी लेते हैं, बड़े-बड़े स्केल पे भी लेते हैं। तो हम कंप्लीटली इस क्रेडिट को, इस क्रेडिट टर्म को समझेंगे एजुकेशन वाइज। तो ये है इस चैप्टर का मतलब। तो आइए जल्दी से शुरुआत कर लेते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए। जो भी आपके डाउट्स हैं आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। तो बेटा जी क्या है money? The use of money spans a very large part of our everyday life. हमारे रोजमर्रा में पैसा एक बहुत ही अहम भूमिका प्ले करता है। बेटा गलती से नीचे उतर जाओ और पैसे ना हो तो बहुत दिक्कत हो जाती है, क्योंकि कभी भी कुछ भी चाहिए और हर कोई पेटीएम इस्तेमाल नहीं करता है। रिक्शे वाले पेटीएम इस्तेमाल नहीं करते हैं, बहुत रेयर करते हैं, है ना भाई, रेड़े वाले नहीं करते हैं। तो हमें उनके लिए ही एटलीस्ट जेब में, मैं तो अपने फ़ोन के कवर में पैसे रखती हूँ, क्योंकि मैं आ, कभी भी नीचे उतरती हूँ, कुछ भी काम याद आ जाता है, अचानक रिक्शा लेना पड़ता है, अचानक कुछ खरीदना पड़ता है, अचानक घर से फ़ोन आता है ये ले आई हो, तो वो मैं फ़ोन के कवर में रख लेती हूँ, क्योंकि फ़ोन तो हम नहीं भूलते, हम वॉलेट भूल सकते हैं, हम एक बार को खुद को भूल सकते हैं, लेकिन फ़ोन नहीं भूल सकते। फ़ोन तो इज़ लाइक सांस है हमारी। तो फ़ोन में, फ़ोन के कवर में इसलिए मैंने पैसे रख रखे हैं। तो पैसे हमारे एवरीडे लाइफ में भी require money. It is use to buy and sell goods. Obviously ये हमारे यूज़ में आती है, चीज़ें खरीदने में, चीज़ें बेचने के लिए हमारे काम आती है। अगर हमें कुछ बेचना है तो हमें पैसा मिलेगा, हमें कुछ खरीदना है तो पैसा देना पड़ेगा। Exchange of services for money, आप पैसा दोगे हम पढ़ाएंगे, है ना, सर्विसेज भी आपको मिलती हैं। आप डॉक्टर के पास जाओगे, आप उनको पैसे दोगे, वो आपको अपनी सर्विस देगा, आपको ट्रीट करेगा। <coughs> In some cases there might not be any actual transfer of money but a promise to pay money later. हर एक घर के पास एक किराने वाला होता है जहाँ you know setting चलती है, खाता चलता है। नीचे गए बच्चे कुरकुरे चिप्स ले आए और उन्होंने लिख लिया। तो बेसिकली हर एक एक्सचेंज में पैसा इन्वॉल्व हो, it is not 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 necessary. Because कभी कभी क्या होता है, विश्वास पे दुनिया कायम है, एक क्रेडिट नाम की चीज़ आ जाती है और वो कहते हैं हम बाद में दे देंगे। रोज़ आप कहीं जाते हो, आप कैश पे चाहे सामान ले रहे हो, आपका खाता भी नहीं चल रहा है, रोज़ आप जाते हो, वो देखते हैं आपको रोज़ से निकलते हो, तो वो कहते हैं ठीक है यार आ, कल परसों दे देना। मैं पार्क जाती थी मॉर्निंग में एंड वहाँ पे एक नारियल पानी वाले भैया खड़े होते थे, तो मैं उनसे नारियल पानी लेती थी रोज़। एंड एक दिन क्या हुआ, मेरे पास सिक्सटी की जगह फोर्टी रुपीज़ थे, तो मैंने कहा भैया और ट्वेंटी रुपीज़ मैं कल दे दूंगी। उन्होंने कहा ओके, उनको पता है रोज़ आ रही है। और मैं उसके बाद बाय चांस एक हफ्ता पार्क ही नहीं गई, लेकिन मैं जब गई तो मैं उनको पैसे दे के आई फिर। तो उन्होंने कहा अरे मैडम मुझे पता है कि कहाँ जाने हैं मेरे पैसे, है ना भाई, तो उनको विश्वास हो जाता है। तो ये एक होता है कि हम बाद में दे देंगे वाली बात से भी गुड्स एंड सर्विसेज जो है वो एक्सचेंज हो जाते हैं।
नेक्स्ट आता है money as a medium of exchange. तो बेटा इस शब्द का, इस लाइन का मतलब यही है कि मनी यानी कि पैसा एक क्या है, माध्यम है एक्सचेंज करने का, कुछ लेना कुछ देने का। मनी, पैसा एक माध्यम है। बेटा चीजों की बात छोड़ो, आजकल तो इज्जत भी, लोग रिस्पेक्ट भी पैसा देख के करते हैं। बात सही बोली ना एकदम, है ना? आप किसी फाइव स्टार होटल में जाते हो, if you are dressed up neatly, मतलब जेब में आपके चाहे पाँच सौ रुपया पड़ा है, लेकिन आपने अच्छे से कोट पैंट या कुछ फॉर्मल्स या कुछ अच्छा सा पहना हुआ है, क्लासी सा, and you look so nice, you look so rich, they will allow you. But you have a lot of money in your pocket, but you don't look good, you smell bad, your hair are messy, तो जो गेट कीपर होगा वो कहेगा कौन है तू भाई, निकल। उसको नहीं पता तुम्हारी जेब में क्या है, तुम्हारे देख के तुमको बोलेगा निकल। तो पैसे से तो इज्जत भी मिलती है यार, सामान तो एक्सचेंज तो बाद में होता रहेगा, इज्जत भी रिस्पेक्ट भी पैसे से मिलती है और पैसे से हुलिया बदलता है। तो yes, money act as a medium of exchange. Let's see how. Have you ever wondered why transactions are made in money? कभी सोचा है ये पैसा जमाने से हट जाए, ये पैसा रुपया खत्म हो जाए तो क्या होगा? देखिए सिंपल सी बात है, हमारा कुछ भी करने का ना एक मोटिव है। मैं आपसे पूछती हूँ, कमेंट्स में बताइए आप लोग क्यों पढ़ रहे हैं? Why are you all like studying like hard? बच्चे इतना स्ट्रगल करते हैं, अभी तो टेंथ में हो, चलो आगे जाके आपको जेई करना है, नीट करना है, आपको कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपेयर करना है। बच्चे पूरा पूरा दिन पढ़ते हैं यार, जो रैंक्स लेके आते हैं पूरा पूरा दिन पढ़ते हैं। आप इतनी स्ट्रगल क्यों कर रहे हो? For a better job, to earn better, right? Why we are teaching? To earn better. Why that किराने वाला is selling groceries? To earn. Why that person is selling clothes? To earn. अगर ये पैसा नहीं होगा तो कोई कपड़े क्यों बेचेगा? नंगे घूमेंगे सारे पीके की तरह भाई। कोई खाना क्यों बनाएगा? कोई खेती बाड़ी क्यों करेगा? कोई पढ़ाएगा क्यों? कोई पढ़ेगा क्यों? Right? We are doing, we all are doing our jobs because money, because of money, we need money. तो yes, there is a motive for which we all are working hard. अभी at present I am recording this class at 11:30 at night, not in the morning, 11:30 PM. I just took my live class and then I am recording. तो हम सब मेहनत कर रहे हैं यार, I am not just showing off, लेकिन हम सब मेहनत कर रहे हैं। सुबह से I was busy and I don't have time मेरे को, लेकिन कल रिकॉर्ड आप लोगों के पास ये लेक्चर पहुंचाना है, तो बस खड़े हैं, इस समय एकदम फ्रेश कॉफी वॉफी पी के। <laughs> तो चलिए, a person holding money can easily exchange it for any commodity. अगर किसी के पास पैसा है तो उसको ये नहीं सोचना यार, उसको पता है कुरकुरे के ऊपर एमआरपी लिखा है दस रुपए, ये ले दस रुपए और मुझे क्या दे दे, कुरकुरे दे दे। For any commodity or service that he or she might want. Thus, everyone refers to receive payments in money and then exchange the money for thing that they want. तो सिंपल सी कहानी है, पैसा है, जेब में रुपया है, कॉस्ट पता है, वो पेटीएम किया, फोन पे किया, जी पे किया, कैश दिया, whatever you have did, but आपने उसको खरीद लिया, वो आपकी हो गई चीज पैसा देते ही। Now let us understand the case of a shoe manufacturer. चलो भाई एक कहानी सुनते हैं, ये आप लोगों की किताब में ही है। He wants to sell shoes in the market and buy wheat. तो एक पर्सन है, उसको क्या करना है, जूते बेचने हैं मार्केट में और उसको गेहूं खरीदनी है। क्या खरीदनी है बच्चों? गेहूं खरीदनी है। आओ इसको ना थोड़ा सा विजुअलाइज कर लेते हैं एक बार, इस केस को हम विजुअलाइज कर लेते हैं। अच्छा मैंने विजुअलाइज करके दिया हुआ है, मैंने विजुअलाइज करके दिया हुआ है, ओके, क्योंकि बेटर अंडरस्टैंड हो जाता है ना। तो भैया एक शू मैन्युफैक्चरर है, उसको क्या करना है, शूज बेचने हैं और गेहूं लेनी है। The shoe manufacturer will first exchange shoes that he has produce for money. वो क्या करेगा, वो शूज को मार्केट में बेचेगा, उससे उसको पैसा मिलेगा, फिर वो शॉप पे जाएगा, पैसा देगा और गेहूं खरीद के ले आएगा, है ना भाई, क्योंकि बीच में अभी क्या है, मीडियम ऑफ एक्सचेंज मनी है। Imagine how much more difficult it would be if the shoe manufacturer had directly exchanged shoes for wheat. कितना मुश्किल हो जाता। आप कहोगे मुश्किल क्यों, जिसके पास वीट है उसको जूते दे दो जाके। अरे उसको जूते नहीं चाहिए, जब उसको जूते नहीं चाहिए होंगे तो मुझसे गेहूं कैसे ले लोगे, है ना। तो ये कौन सा सिस्टम था बेटा, ये था बार्टर सिस्टम, और ये हमारी दुनिया में था पहले। पहले लोग कमोडिटीज के बदले कमोडिटीज एक्सचेंज किया करते थे, ढूंढते थे कोई गेहूं देने वाला जिसको जूते भी चाहिए हो, तो ऐसा पर्सन ढूंढना पड़ता था जगह जगह बेटा। तो he would have to look for a wheat growing farmer who not only wants to sell wheat but also wants to buy shoes in exchange. और इसी चीज को बोलते हैं डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स। मैं पढ़ा रही हूं, तुम पढ़ना चाहते हो, डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स। तो we need to find a person who is ready to sell his wheat in against shoes. तो ऐसा पर्सन ढूंढना पड़ेगा। तो यही बनता है बार्टर सिस्टम का सबसे पहला drawback. Number one drawback, major drawback, double coincidence of wants. तो I will give you shoes for your wheat, but मुझे शूज चाहिए ही नहीं, मुझे तो कपड़े चाहिए। कपड़े वाला क्या बोलेगा, I want shoes, लेकिन मेरे पास वीट नहीं है, तो प्रॉब्लम हो जाएगी ना।
वो बन जाएगा ना, तू इधर तू इधर, खत्म, क्योंकि कोई कोऑर्डिनेशन ही नहीं बैठेगा, तो इससे बहुत टाइम वेस्ट होगा। How are transactions done in olden days? तो it was called barter system. It is a medium of in which goods and services are exchanged directly without a common unit. एक सवाल आता है आप सब लोगों के सामने, जल्दी से कमेंट्स में बताइएगा, क्या आज भी कहीं हम बार्टर सिस्टम इस्तेमाल करते हैं? आंसर है हाँ, आंसर है हाँ, लेकिन कहाँ? ये आपको कमेंट्स बता रहे हैं, लाइव चैट में नहीं, कमेंट्स में बताइएगा। बार बार बोल रही हूँ, लाइव चैट का आंसर मैं नहीं देख पाती हूँ, तो ये, अ, जो आंसर है ये आप कमेंट्स में बताइएगा। यार ये मुझे बाइक बहुत इरिटेट करता है, मैंने बोला आशु सर को चेंज कराने के लिए। तो also known as double coincidence of wants. तो difficulty with the barter system is we need to find a person, हमें ढूंढना पड़ेगा कोई। तो conflict wants, hence exchange is impossible. What a person desires to sell is exactly what the other wishes to buy. In a barter system where goods are directly exchanged without the use of money, इसे कहा जाता है बार्टर सिस्टम। और डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। लेकिन एक और ड्रॉबैक आता है बच्चों, एक और ड्रॉबैक क्या है? स्टोर ऑफ वैल्यू। आपके पास बहुत सारे टमाटर की खेती है, वो टमाटर तो आजकल बहुत महँगा हो रखा है, प्याज की खेती कर लेते हैं, प्याज की खेती है तो प्याज को आपको कहीं स्टोर करके रखना पड़ेगा, क्योंकि आपके लिए वही इनकम है, वही मनी है ना, उसी के एक्सचेंज में तो आप सारा सामान लोगे। उस जूते वाले को जूतों के ढेर इकट्ठे करके रखने पड़ेंगे। तो store of value is also a second drawback. In contrast, in any economy where money is in use, money by providing the crucial intermediate steps, तो भैया मनी आई और उसने सारी प्रॉब्लम को छू मंतर कर दिया। जैसे मैं आपकी SST की हर प्रॉब्लम को छू मंतर कर दूँगी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता के हर चैप्टर के। तुम्हें अगर विश्वास नहीं है ना तो जाके मेरे मैराथन्स देखना मार्च टाइम के class 10th के, और उस पे, उस पे कमेंट्स पढ़ना सिर्फ जाके। लिटरली जो जो क्वेश्चन मैं मार्क करके देती हूँ वही बोर्ड में आता है, 80% पेपर वहीं से बनता है। तो इस चीज़ की यूएसपी है मेरे पास, कैसे है वो सीक्रेट है। Everyone prefers to receive payments in money. हर कोई यार चाहता है कि पैसा दो और काम खत्म करो यार, ये नहीं कि ये ले लो वो ले लो ना, पैसा दो काम खत्म करो। तो मनी ने जो बार्टर सिस्टम का सबसे बड़ा ड्रॉबैक था उसको क्या कर दिया, एलिमिनेट कर दिया, खत्म कर दिया, कि छूमंतर कर दिया कि पैसा दो सामान लो, पैसा दो जूता वाला जाएगा, जूते वाला जूता बेचेगा, पैसा मिलेगा, शॉप में पैसा देगा, गेहूँ लेगा एंड एंजॉय करेगा, सिंपल। चलो तो ये सवाल आता है आपका इस टॉपिक के बाद आपकी NCERT में। I hope you all are having your NCERTs, updated NCERTs. तो how does the use of money make it easier to exchange things, कैसे मनी इजी बना देती है? तो बेटा जी आंसर नंबर 1 क्या है कि भैया it eliminates the major drawback of barter system system that is double coincidence of wants. तो ये इजी बना देता है। Can you think of some examples of goods services being exchanged और wages being paid through barter? कि यार जैसे होता है ना कईयों में कि तू काम कर हम तुझे खाना दे देंगे या कुछ सामान, तो आपको उसका एग्जाम्पल ही मैं ऑलरेडी क्वेश्चन आपसे पूछ चुकी हूँ, जो आपको कमेंट्स में बताना है, तो आई विल नॉट आंसर। मैं लाइक करूंगी अपने व्लॉग चैनल के नाम से, द घई फैमिली से मैं आपको लाइक करूंगी, वो मेरा ही चैनल है, आपको रिस्पॉन्स मिलता है, आपको लगे कोई और है, मैं उससे ही बच्चों को रिप्लाई करती हूँ, वो मेरा ही चैनल है। Okay, now modern forms of money. अब देखिए बेटा, मनी ऐसे तो टपक के नहीं आ गई जो आपके जेबों में घूमती है, 200 का नोट, 100 का नोट, 50 का नोट, 2000 का नोट जिसकी मृत्यु होने वाली है, ये ऐसे तो नहीं है। इनकी भी कुछ यू नो एक इनको भी जवानी चढ़ी होगी, ये भी मॉडर्न हुए होंगे, पहले पैदा हुए होंगे, बड़े हुए होंगे, फिर इनमें जवानी आई होगी। ये जवान मनी जो आप देख रहे हो ये किस पड़ावों से निकली है, अब उसके बारे में बात कर लेते हैं बेटा। पहले शुरू हुए गोल्ड, सिल्वर कॉइन, मोहर जिसे कहते हैं। क्या होता था, एक पर्टिकुलर एरिया के राजा का ठप्पा लगा होता था ताकि सबको पता चले कि ये कौन से राज्य का यू नो पैसा है, ये कौन से राज्य का पैसा है, ये पता चले। इस चक्कर में उस पर्टिकुलर जगह के राजा का मोहर लगी होती थी उसके ऊपर, समझ रहे हैं ना आप। तो भैया फिर गुप्ता कॉइन्स और तुगलक कॉइन, गोल्ड की मोहर अकबर, लेकिन पता चला भैया ये गोल्ड कॉपर तो एक्चुअल वैल्यू से भी यू नो महंगा है। तो फिर आ गए आपके वही अपने इकलौते मॉडर्न कॉइन, एक रुपए का सिक्का। देखो यार, वैसे मैं सब कुछ ये दिखाती हूँ, अपने ऑफलाइन में दिखाती हूँ, पेड बैचेस में दिखाती हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, मुझे बार बार कैमरे के पास आना पड़ेगा और ये वन शॉट है, बट स्टिल आपको पता है एक पैसा कैसा दिखता है, तो इसलिए मैं हर एक चीज़ की इमेज वैसे लेके आई हूँ। एक रुपया कैसा दिखता है, तो ये फिर आ गया, एंड स्टील का आ गया, ये गीला भी हो जाए जंग नहीं लगेगा। ये मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी बन गई। फिर जिसमें नोट्स आ गए, और ये जो अभी आप 200 के नोट देखते हो, 50 के नोट देखते हो, ये तो नए नए आए हैं, ब्लू कलर, येलो कलर, ये रंग बिरंगे नोट्स तो अभी मोनेटाइजेशन के बाद आए, डीमोनेटाइजेशन के बाद।
तो we have seen that money is something that can act as a medium of exchange. Money क्या है? मीडियम ऑफ एक्सचेंज में यूज होती है, ट्रांजैक्शन में यूज होती है। Before the introduction of coins, a variety of objects was used as money. For example, बहुत पुराने समय में इंडियंस जो थे वो ग्रेन्स और कैटल को यूज करते थे मनी की तरह। कुछ भी बेचना खरीदना होता था तो अपने ग्रेन्स, अपनी उपज, चूंकि यार इंडिया में agriculture is the like agriculture में ही सारे लोग एंगेज थे, तो आ, क्या कहते हैं अपना ग्रेन्स और कैटल्स को यूज करते थे। Thereafter came the use of metallic coins, gold, silver, copper and ये कंटिन्यू हुआ कुछ सेंचुरी तक। उसके बाद काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आ गए और अगर हम देखें तो चेंजेस बहुत ही सारे आए। पहले बार्टर में गाय भैंसों का इस्तेमाल किया जाता था, जैसे मैंने बोला कि कैटल होती थी इस्तेमाल, ग्रेन्स होते थे इस्तेमाल। उसके बाद आए गोल्ड, मतलब बेसिकली गोल्ड, कॉपर, सिल्वर के कॉइन्स, मेटल कॉइन्स आ गए, पेपर मनी आ गई, प्लास्टिक कार्ड्स आ गए, credit card, debit card, PhonePe, जी पे, पेटीएम, देन आ गई आपकी क्रिप्टो करेंसी। तो ये सब जो है यू नो यहाँ से यहाँ तक ये हमारा पैसा जो है वो जवान हो रहा है, ये उसकी स्टेज स्टेजेस है, है ना, infant, child, senior, then artist. तो फॉर्म्स ऑफ मनी की बात कर लेते हैं बच्चों। आई होप आपको यहाँ तक सब क्लियर हो गया होगा। मैंने बहुत ही सरल शब्दों में समझाने का प्रयास किया है। कोई भी अगर आपको डाउट है तो प्लीज़ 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 बिना झिझक किए कमेंट्स में लिख दीजिए, मैं हमेशा उसको देखती हूँ और जब मैं इसके क्वेश्चन आंसर्स लाइव लेके आऊँगी तो उसमें वो सारे डाउट्स क्लियर भी कर दूंगी। मैं लिख लेती हूँ एक पेज पे कि बच्चों को ये डाउट्स है तो वो कंसेप्ट्स मैं क्लियर कर दूंगी, तो डाउट ज़रूर लिख लीजिएगा। और यार जितना हो सके इस चैप्टर को शेयर कीजिएगा अपने स्कूल के ग्रुप्स में, अपने ट्यूशन के ग्रुप्स में, एटसेट्रा एटसेट्रा, ताकि सब जो सब बच्चों को नॉलेज मिले। एंड लाइक कर देना यार अभी तक, अगर अभी तक नहीं किया है तो। चलिए तो फॉर्म्स ऑफ मनी की बात कर लेते हैं। वो है करेंसी, डिपॉजिट्स या जिसे चेक कहते हैं। फिर आती है करेंसी में पेपर नोट्स और कॉइन्स, और ये डिपॉजिट्स और चेक में आता है आपका चेक। चेक सबने देखा होगा। देखो पहले मैं चेक दिखाती, भर के दिखाती, इसलिए मैं ब्लैंक चेक आगे लाई हुई हूँ, तो आपको भरना भी सिखाऊंगी मैं। तो क्या होता है बच्चों, ये फॉर्म्स ऑफ मनी है, मनी के प्रकार हैं। मनी के प्रकार में अगर हम देखें तो पेपर नोट्स आते हैं, यानी कि दस का नोट, बीस का नोट, पचास का नोट, सौ का नोट, पाँच सौ का नोट, दो सौ का नोट, दो हजार का, पहले हजार का नोट होता था पता है, वो हट गया, फिर दो हजार का आया, अब दो हजार का भी हट रहा है। तो ये कॉइन्स, ये पेपर नोट्स एंड ये तो हमारा चेक, बैंक का नाम जिसको दे रहे हो, उसका अमाउंट, उसका amount in figures, date, signature, very important signature.
तो बच्चों, currency, the modern currency is without any use of its own. Of course, पैसा पड़ा हुआ है, करेंसी पड़ी हुई है, वो किस काम की है? Unlike the things that were used as money earlier, modern currency is not made up of precious metals जैसे कि gold, silver, copper. Unlike grain cattle, they are neither of everyday use. तो भैया जब हमें कोई सामान एक्सचेंज करना होगा तो ये पैसा काम आएगा। सवाल ये आता है कि ऐसा क्या है इन नोट्स में, इन कॉइन्स में जो हम इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। सोचो आप किसी शॉप पे गए और आपने बोला भैया ये कुरकुरे दे दो, और आपने जेब में से बीस का नोट निकाल के दिया। वो कहता मैं नहीं लेता ये नोट। हमने कहा क्यों नहीं लोगे? कह रहे मैं नहीं लूंगा, मुझे कुछ इसके बदले कुछ दो, और मैं ये क्यों एक्सेप्ट करूं, क्या है इसमें ऐसा? क्या कोई ऐसा बोल सकता? नहीं बोल सकता तो क्यों? बताओ भाई कमेंट्स में जरा कि ऐसा क्या है इस पैसे में जो अच्छे अच्छों का ईमान डोल जाता है। है भाई, डोल जाता है ना। जमीन पे पड़े हुए दस रुपए मिल जाते हैं तो हम नाच उठते हैं, और वही दस रुपए खो जाते हैं तो हम रो पड़ते हैं, जिससे पैसों की कदर है, है ना भाई? तो क्या कारण है बताइए। अरे वाह, तो बच्चे कुछ कमेंट्स में लिख रहे हैं, ओहो, कि भाई क्योंकि, क्योंकि जो मनी होती है वो होती है इशूड बाय पापा <laughs> RBI, Reserve Bank of India. आइए बात कर लेते हैं इस बारे में। तो it is accepted as a medium of exchange because, because, because this currency is authorized by the government of the country. In India, the Reserve Bank of India issues currency notes on behalf of the central government. As per the Indian law, no other individual is allowed to issue currency. पहली बात तो ये कि अभी अभी रिसेंटली मैंने इसी चैनल पे एक वीडियो डाली जिसके अंदर मैंने बताया how to attempt questions in examination, क्योंकि बच्चों को आंसर तो याद हो जाते हैं लेकिन उनको प्रेजेंट करना नहीं आता। वो वीडियो अगर नहीं देखी तो देखना। और मैं इसी वजह से आपके लिए आज बिना हाईलाइट किए हुए पॉइंट्स लेके आई थी ताकि मैं आपके सामने हाईलाइट्स करूंगी। सपोज आप ये पांच के पांच पॉइंट्स लिखते हो कि why money is accepted as a medium of exchange का क्वेश्चन आ जाता है, and you write all these points, then what you have to highlight? You have to highlight authorised by the government, issued by Reserve Bank of India. No other individual is allowed to, not even individual, even an institution is not allowed.
To issue this currency. Law legalizes the use of rupee as a medium of payment that cannot be refused in setting transactions in India. कोई मना नहीं कर सकता। वो किराने वाला अगर मना करता है तो वो गधा है, वो पागल है, उसे कुछ और नहीं मिलने वाला, वो यूं ही बैठा रहेगा, ना उसका सामान बिकेगा ना कुछ होगा। No individual in India can legally refuse to pay a payment made in rupees. हमारे इंडिया में रुपीज द करेंसी, तो no one can deny this currency. Nobody can deny this currency. No one can deny this currency. Okay? So now deposits with banks. Obviously, हमारा पैसा चाहे कहीं भी रखा हो, गुल्लक में, घर की तिजोरी में या बैंक में, वो पैसा तो हमारा ही है। तो अब हम बात करने वाले हैं डिपॉजिट्स इन बैंक के बारे में। डिपॉजिट्स के बारे में हमने बात की थी ना, पेपर और कॉइन एंड देन डिपॉजिट्स। तो other form of money in which people hold money is as deposits with the banks. At a point of time, people need only some currency. Obviously बात है यार, सैलरी आ रही है एक लाख रुपए, आपको घर के खर्चे के लिए चाहिए पचास हजार रुपए, बाकी पचास हजार रुपए में से आपने बीस हजार वैसे रख लिए, बाकी के तीस हजार आपने बैंक में जाके सेव कर दिए, क्योंकि हर पैसा घर पे रखना सही नहीं है। तो what do people do with this extra cash? तो वो क्या करते हैं? They deposit it with the bank by opening a bank account. अपने नाम का एक बैंक अकाउंट खुलवाते हैं। I hope आपका भी होगा, सरकारी स्कूलों में तो वो खुलवा के देते हैं बैंक अकाउंट। मेरा भी खुला था एस बी टी में, स्टेट बैंक ऑफ त्रावनकोर में, तो वो पंजाब नेशनल बैंक में भी खुलवाते हैं कहीं। तो bank accept the deposits and also pay an amount as interest. घर में जो पैसा, ध्यान से सुनना अब यहाँ से, घर में जो पैसा पड़ा हुआ है वो आपको कुछ भी प्रोवाइड नहीं कर रहा, कुछ प्रोवाइड कर रहा है नहीं, लेकिन अगर आप वो पैसा बैंक में रखते हो तो आपको इंटरेस्ट भी देंगे। वाह भाई वाह यार, ये तो सही है ना। एक तो हमारे पैसे की सेफ्टी भी कर रहे हैं, ऊपर से हमें इंटरेस्ट भी दे रहे हैं। कितने अच्छे हैं यार बैंक वाले, तो कितने प्यारे हैं। पप्पी ले लो बैंक वालों की, नजर ना लगे बैंक वालों को, यही सोच रहे होंगे ना आप लोग। मैं भी यही सोचती थी बचपन में कि यार ये बैंक हमें इतनी सेवा करते हैं, हमारी एफडी बना देते हैं, हमारी यू नो, अ, सेविंग्स करते हैं, हमें इंटरेस्ट भी देते हैं, कितने प्यारे हैं बैंक वाले। लेकिन बैंक वाले पैसे कहाँ से कमाते हैं, मैं भी ये सोचती थी। तो वो अभी मैं आपको बताऊंगी कि पैसे कहाँ से कमाते हैं। पहले इन दिस वे लोग जो है वो अपने पैसों को सेव कर लेते हैं बैंक में और उस पर इंटरेस्ट भी कमा लेते हैं और बहुत हैप्पी हैप्पी भी, खुशी खुश भी हो जाते हैं। People also have the provision to withdraw the money. जब उनको पैसे चाहिए वो अपने अकाउंट से विड्रॉ कर सकते हैं थ्रू एटीएम, थ्रू चेक, है ना भाई।
विड्रॉ कर सकते हैं। तो इसीलिए इन डिपॉजिट्स को कहा जाता है demand deposits. Deposits that can be withdrawn on demand. ऐसे डिपॉजिट्स जिन्हें हम अपनी डिमांड पे विड्रॉ भी कर सके, वापस भी ले सके, उन्हें हम कहते हैं डिमांड डिपॉजिट्स। तो since the deposits in the bank account can be demand deposits withdrawn on demand, these deposits are called, since the deposits in the bank accounts can be withdrawn on demand, तो these deposits are called demand deposits. ठीक है बच्चों, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। तो डिमांड डिपॉजिट्स एक अच्छी फैसिलिटी है। ये फैसिलिटी हमें, अ, you know medium of exchange provide कर रही है आपका पैसा। देन डिमांड डिपॉजिट्स जो हैं वो बहुत जगहों पे यूज होते हैं। आपको पता है मेरे कॉलेज की फीस डीडी के थ्रू भरी गई थी, डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू, कि मतलब मुझे कैश नहीं कैरी करना है, मुझे अपने बैंक से एक डीडी बनवाना है, डिमांड ड्राफ्ट, जिसपे वो लोग प्रॉमिस करते हैं कि इतना पैसा वो, अ, कॉलेज को पे कर देंगे, उनके नाम पे ही बनता है और वो मैं जाके जमा करा देती हूँ। Then constitute money in the modern economy, और ये इकोनॉमी में फ्लो ऑफ मनी भी बना के रखता है। कैसे, वो मैं अभी आपको बताती हूँ पूरे एक एग्जाम्पल के साथ। You must remember the role that the banks play here. तो आपने देख ही लिया कि बैंक्स एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, आपके लिए गार्ड्स का काम कर रहे हैं आपके पैसों के लिए, यार आपके पैसों को सेव कर रहे हैं। But for the banks there would be no demand deposits and no payments by checks against these deposits. So the modern forms of money, currency deposits are closely linked to the working of the modern banking system. तो ये पैसा यानी कि करेंसी और चाहे ये डिपॉजिट्स, ये कहीं ना कहीं हमारी इकोनॉमी के लिए कुछ बहुत ही तगड़ा काम कर रहे हैं, कुछ खेल रहे हैं ये बीच में। तो बच्चों इससे पहले मैं आपको चेक बताती हूँ क्या होता है, कि what is a cheque. Cheque क्या है? तो बच्चों पेपर जो इंस्ट्रक्ट कर रहा है बैंक को, ए बैंक सुन ले, कैसे, ए बैंक सुन ले, ये जो अमाउंट लिखा है ये जल्दी से निकाल और इस बंदे के अकाउंट में डाल दे, या वो सेल्फ का चेक है तो वो उसको कैश निकाल के दे दे। तो क्या होगा, वो बैंक को ऑर्डर दे रहा है। तो instructing the bank to pay a specific amount from the person in account to the person in whose name the cheque is, या तो बंदे का नाम जिसके नाम पे, या फिर सेल्फ अपने लिए, अपने लिए ले रहे हो आप।
है ना भाई? आप अपने लिए ले रहे हो या तो, ठीक है। तो आपको बंदे का नाम लिखना है, अमाउंट लिखना है fifty lakh twenty five thousand only, and यहाँ पे इन फिगर्स लिखना है। आजकल तो भैया ऑलरेडी अकाउंट नंबर वगैरह लिखा होता है, अपना सिग्नेचर डालना है। भाई ये गूगल से उठाई हुई पिक्चर है, कहीं खुद ट्राई करने लग जाओ सिग्नेचर विग्नेचर, मेरे घर पे कोई ये दीपक वीपक जो लिखा हुआ नहीं है। फिर आपको यहाँ पे डालनी है डेट। डेट के ऊपर आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, केवल तीन महीने के लिए वैध, valid for three months only. Okay, इससे ना एक केस याद आया, मैं तुमको सुनाती हूँ क्या हुआ। एक भले टाइम पे बिजनेस में लगाने के लिए, बहुत पुरानी बात है, मुझे भी नहीं पता, मेरी शादी से भी पहले, बहुत पुरानी बात है। तो अब मेरी मदर इन लॉ ने किसी को चेक दिया, उनसे उन्होंने पैसे लिए थे, मतलब उनको ना घर वर दिलवाती थी हमारी mother in law, property dealer का काम करती थी, वो इन्वेस्टमेंट करवाती थी लोगों की। तो उन्होंने क्या किया, उनसे पैसे लिए और उनको रिटर्न बैक करने के लिए बिना डेट का, क्योंकि यार बहुत क्लोज थे, बिना डेट का आ, पता नहीं कितने का, एक लाख का, पता नहीं कितने का अमाउंट लिख के डाल के दे दिया कि अगर मैं पैसे ना दे पाई तो तुम ये चेक से पैसे कैश करा लेना। तो भाई बाय चांस क्या हुआ, वो पैसे उन्होंने वापस कर दिए, लेकिन उसके बाद भी कोई उनका हिसाब किताब चल रहा था, अभी कुछ देन लेन बचा हुआ था आपस में, लेकिन एक्चुअली उन्होंने बहुत सारा पैसा ऑलरेडी मम्मी से लिया हुआ था और और फॉर्म से, मतलब वो एक लाख तो वो गिनती थी कि एक लाख मैंने दिया, लेकिन और अदर फॉर्म से, उन्होंने इंटरेस्ट के फॉर्म से, इस सब के फॉर्म से वो ऑलरेडी पैसा ले चुकी थी। तो हमने कहा अब तो हम तुम्हें पैसा नहीं देंगे, और ये बात नौ दस साल पुरानी है, हम भूल गए। लेकिन पिछले दो हफ्ते पहले क्या हुआ कि उशांक सर के पास एक मैसेज आता है कि आशु सर के बैंक अकाउंट से एक लाख रुपए डिडक्ट हो गए, नाम भी आता है उसमें, कोई उन आंटी के बेटे बेटे का नाम आता है। तो भाई हम सोचे जाए सोचे जाए यार, ये एक लाख रुपए कहाँ गए, ये एक लाख रुपए कहाँ गए, ये कहाँ से डिडक्ट हो गए, ये क्या हो गया, हम तो टेंशन में आ गए। मतलब मैं नहीं, मुझे तो पता ही नहीं है बात का, मुझे बाद में पता चला, लेकिन अंदर ही अंदर इनकी बातें चल रही, तो ये दिमाग लगा रही है नाम किसका हो सकता है, नाम, भाई इतने पुराने लोग कौन नाम यार, नाम किसका हो सकता है, नाम किसका हो सकता है। तो ना ध्यान आया भाई, सरनेम से ध्यान आया मम्मी को कि यार ये वो तो नहीं है। इनने फोन मिलाया, कहती हाँ जी ये मैं ही हूँ, करवा लिए मैंने कैश। मतलब उन्होंने वो अमाउंट कैश करा लिया। कह रही मैंने तो तुक्का मारा, उसमें डेट डाली और करके दे दिया। अब आप कहोगे मैम नौ दस साल बाद कैसे, आप तो कह रहे हो केवल तीन महीने के लिए, डेट नहीं डाली थी ना तब। अगर डेट डाली होती तो वो तीन महीने बाद चेक वेस्ट हो जाता, तीन महीने बाद वो चेक वेस्ट हो जाता, लेकिन उस पर डेट नहीं डली हुई थी। उनने रीसेंट डेट डाली नौ दस साल बाद और तुक्का मारा। कह रही क्या हो गया, बाउंस ही हो गया ना, उनने तुक्का मारा और उनके एक लाख रुपए लग गए। अब आप बोलोगे मैम आपने जाके वापस क्यों नहीं लिए, केस भी बनता है, आपको पता है इस चीज का केस भी बनता है।
लेकिन नहीं किया, ठीक है, एक बार को देने भी थे हमने कुछ, लेने भी थे कुछ, तो वो चीज़ अब वो अपना बड़े देख रहे हैं। मैं आपको सिर्फ बता रही हूँ कि डेट बहुत इंपॉर्टेंट होती है, और अगर डेट डला हुआ चेक आपसे कहीं गिर जाता है जेब से, तो भैया कोई भी बंदा उसको कैश भी करा सकता है, वो अपने बैंक अकाउंट में जाके डाल देगा और वो आपके बैंक अकाउंट से कट जाएगा। तो ये सब भी होता है। अगर आप चेक बना रहे हैं तो ध्यान रखिए, उसको संभाल के रखिए। ब्लैंक चेक कभी ऐसे किसी को ना दीजिए, वो कोई भी अमाउंट भर लेगा। ब्लैंक डेट मत दीजिए, वो कोई भी डेट भर के कभी भी डाल देगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो ये बहुत अहम रोल प्ले करता है। ये भी एक कैश, ये भी एक पैसा ही है। This is also a medium of exchange, this is also a medium of exchange. ये भी बेटा एक्सचेंज का माध्यम ही है, ठीक है। चलिए, तो ये आपकी किताब से उठाया हुआ एक, अ, स्क्रीनशॉट है। तो cheque payment, a shoe manufacturer mister Salim has to make a payment to the leather supplier. Salim ji हैं, उनको एक लेदर, आई डोंट नो आपके, अ, स्क्रीन पे विजिबल है कि नहीं, आई गेस है, वैसे नहीं है तो आपकी बेटा NCERT में है ये, वहीं से मैंने उठाया है स्क्रीनशॉट। तो a shoe manufacturer mister Salim has to make a payment to the leather supplier and writes a cheque for a specific amount. This means that the shoe manufacturer instructs his bank to pay this amount to the leather supplier. तो लेदर सप्लायर वो चेक लेता है, वो अपने बैंक अकाउंट में डाल देता है। The money is transferred from one bank amount to another bank account in a couple of days, like 2-3 days में, वर्किंग डेज में हो जाता है। The transaction is completed without any payment of cash. अच्छा, आप लोगों के मन में एक सवाल आया होगा, आई एम श्योर, वो यार ऑफलाइन को पढ़ाते हैं तो हम समझ सकते हैं कि मैम अगर आशु सर के अकाउंट में बाई चांस उस टाइम 1 लाख रुपए ना होते तो, तो वो चेक बेटा बाउंस हो जाता। बाउंस जब होता है चेक, तो जिसने वो चेक दिया है उसके अकाउंट से भी कुछ अमाउंट डिडक्ट होता है, और जिसने वो चेक लिया है वो उसके मतलब दोनों बैंक अकाउंट से अमाउंट डिडक्ट होता है। वो अमाउंट वेरी करता है bank to bank and amount to amount, कितने का चेक था तो उसमें वो वेरी करता है। तो जितने भी कभी-कभी 300-400 रुपये भी कटते हैं एक पर्टिकुलर चेक के, तो ऐसा होता है, वो बाउंस हो जाता है, बाउंस। तो यहाँ पे उन्होंने चेक पे किया है अकाउंट पे ही का कि भैया मेरे अकाउंट से इस पर्टिकुलर अकाउंट पे जाने चाहिए पैसे। प्रेम कुमार नाम डाला है वो लेदर सप्लायर का, और लिखा है 57,000 ओनली जितने उनको देने थे, और यहाँ पे उसको लिखा है इन नंबर्स। यहाँ पे डाली है 10 जून 2016 की डेट, और यहाँ पे अपने सिग्नेचर कर दिए हैं, और यहाँ पे ऑलरेडी अकाउंट नंबर लिखा हुआ है, बैंक और ब्रांच लिखी हुई है, चेक नंबर लिखा हुआ है। कोडिंग जो बैंक के द्वारा यूज की जाती है, एक्चुअली क्या होता है, आप जब बैंक में वो चेक डाल के जाते हो, वो चेक उस अकाउंट से क्रॉस चेक होता है और फिर वो अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाता है।
Now questions. Mr. Salim wants to withdraw 20,000 in cash for making payments. He, how would he write a check to withdraw money? अब क्या है, सलीम को बीस हजार रुपये अपने लिए निकालने हैं, तो बेटा जी जब अपने लिए निकालने हैं चेक, देखो वो जो लाइन थी ये वाली, ये होती है अकाउंट टू अकाउंट ट्रांसफर की, कि अकाउंट टू अकाउंट ट्रांसफर हो जाए ये अमाउंट, ठीक है। अब यहाँ पे उनने क्या करना है, खुद लेने हैं, तो यहाँ पे आप डालेंगे सेल्फ का चेक, खुद लेने हैं। कितने लेने हैं बच्चों, ट्वेंटी थाउजेंड, तो यहाँ आप लिखेंगे ट्वेंटी थाउजेंड ओनली। ओनली जरूर लगाना है, ओनली। मैं पहले बचपन में कहती थी इसमें ओनली क्या मतलब इतना ही, तो फिर मेरे पापा ने समझाया बेटा ओनली मतलब फुल स्टॉप, खत्म, पैसों के मामले में इट्स अ फुल स्टॉप। तो इट्स ट्वेंटी थाउजेंड ओनली। अब फिगर्स में only is this. Then date, चलिए मैं जब, आ, आज की ही डाल देती हूँ, नौ, आज वैसे आठ है, आपके पास शायद नौ या दस को आएगा ये, तो नौ, नौ थोड़ी आज, आज तो बारह अगस्त है, ओ भाई बारह अगस्त हो गई आज, अच्छा बारह बज गए और बारह अगस्त हो गई, बारह बज गए बच्चों, बारह बज गए बच्चों, बारह बज गए, पूरे बारह बज गए, बारह ए एम। तो भाई बारह तारीख हो गई है दो हज़ार तेईस। और यहाँ पे साइन मैं अपने नहीं करती, कुछ भी और साइन कर देती हूँ। तो ऐसे वो क्या करेगा, अपने आप को अपने कैश के लिए विड्रॉ करने के लिए वो चेक भर देगा। यहाँ पे अकाउंट नंबर लिखा नहीं है तो आप अकाउंट नंबर लिखेंगे यहाँ पे, वैसे लिखा होता है, ये चेक कोड है, वही सेम चीज़ें हैं। तो ये आप खुद के लिए सेल्फ विड्रॉ कर सकते हैं। Tick the correct answer. After the transaction between Salim and Prem, Salim's balance in his account increases. अभी यार ये तो बहुत ही आसान सा सवाल है कि, अ, सलीम का जो बैंक अकाउंट होगा उसमें से जो अमाउंट है वो कम हो जाएगा और प्रेम का बैंक बैलेंस बढ़ जाएगा क्योंकि वहां से अकाउंट ट्रांसफर हुआ है। Why are demand deposit considered as money? Because, because in demand deposits cash can be withdrawn on demand from the bank. तो इसलिए ये भी क्या है, मनी ही है। ठीक है बच्चों, क्लियर है यहां तक सभी को बच्चा बाड़ी?
नहीं है कुछ भी तो प्लीज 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 कमेंट्स में अपने डाउट्स आप पूछ लीजिए। सब समझ आ रहा है एकदम बढ़िया। I am trying to explain the best आप लोगों के लिए बिल्कुल अच्छे से। एंड ट्रस्ट मी, मम्मी कसम, ये वही पीपीटी है जिससे मैं पेड बैच में पढ़ाती हूँ, तो कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया। ये मत सोचना कि हम यूट्यूब से पढ़ रहे हैं तो यार हम क्वालिटी ख़राब दे रहे हैं। बस आपको मैंने बताया पेड बैच में असिस्टेंस थोड़ा ज़्यादा होता है, वहाँ बीच बीच में मैं सब्जेक्टिव क्वेश्चंस कराती हूँ, एमसीक्यूज कराती हूँ, क्वेश्चंस की थोड़ी सी कमी हो जाती है यहाँ पे, वो मैं लाइव वाइव में ले लेती हूँ। लेकिन वैसे यार पढ़ाना, यार टीचर का काम है पढ़ाना, तो वो ये नहीं देखता कि वो कहाँ पढ़ा, वो फ्री पढ़ा रहा है, वो पैसे लेके पढ़ा रहा है, वो ज़्यादा पैसे लेके पढ़ा रहा है। हम तो यार पेड बैच में हमारा जो कोर्स है वो मात्र हज़ार रुपये के अंदर आता है पूरे साल का, जिसमें हम ऑफलाइन के बच्चों को जैसे पढ़ाते हैं वैसे पढ़ाते हैं। ऑफलाइन के बच्चे जिनसे हम ग्यारह हज़ार ले रहे हैं पूरे साल का और आपसे सिर्फ हज़ार रुपये ले रहे हैं, तो हम सेम पढ़ाते हैं, सेम, बस आप कैमरे के पीछे हो और वो हमारे सामने बैठे होते हैं। तो यार हम तो दिल से पढ़ाते हैं जहाँ भी पढ़ाते हैं बस। और अब तो फ्रीडम सेल भी चल रही है, अगर किसी को भी पेड बैच लेना है तो वो ऐप पे जाए, science and fun की freedom F R double E D O M code लगा के कोर्स परचेज कर सकता है फिफ्टी परसेंट ऑफ पे। आठ सौ नौ सौ का कोर्स है पूरे साल का। तो आई होप आपको यहाँ तक क्लियर होगा विद सम क्वेश्चंस जो भी बीच बीच में आ रहे थे। अब हम आगे चलें, फिर चले ना आगे, पानी वानी पीते रहिएगा, कुछ खाते रहिएगा आराम से। टू एक्स पे देख रहे होंगे आप लोग तो वैसे भी। चलिए next topic, loan activities by bank. तो जैसे कि मैंने अभी आपसे बीच में you know बात की थी कि हम लोग बैंक को you know ऐसे नज़र उतारने का मन करता है, कुछ कुछ कू करने का मन करता है, प्यार करने का मन करता है, क्योंकि they are serving us, they are giving us interest और हमारे बैंक में पैसे को संभाल भी रहे हैं। कि यार देखो ना, सपोज यार घर के नीचे चौकीदार होगा, वो हमारे घर की रखवाली भी कर रहा है और हमें ही पैसे दे रहा है, तो यार हम तो यार मतलब यार नाचेंगे ना, डिस्को करेंगे, डांस करेंगे ना। लेकिन ऐसा होता है क्या? ऐसा होता है क्या? कोई बिना मतलब के किसी की सेवा करता है क्या आज के टाइम पे? अगर यार बच्चा भी आके बोलता है ना कि मम्मा आपसे एक बात बोलूं, मैं बोलती हूँ हाँ बेटा क्या चाहिए बताओ। <laughs> क्यों? क्योंकि हमको पता है ना, हमको पता है कि कुछ चाहिए होगा तेरे को, क्योंकि आजकल ना प्यार से बात करने में भी लगता है यार किसी को कुछ चाहिए होगा। तो यार बैंक लोग इतना प्यार नहीं दिखा सकते हम पे, उनके भी बीच में एक, एक you know income source छुपा होता है हमें सर्व करने में। तो वो इनकम सोर्स पूरा का पूरा मैं आपको समझाने वाली हूँ इस स्लाइड के थ्रू। तो बेटा जी ये है बैंक जिसमें होता है बहुत सारा पैसा, ये है बोरोवर और ये है डिपॉजिटर्स, पैसे वाले लोग जिनके पास बहुत पैसा है, समझ रहे हैं, जो बैंक में पैसा जमा करा रहे हैं, they have surplus cash, they have extra cash and they are depositing in bank for safety purpose, for interest purpose. तो क्या होगा, ध्यान से सुनिएगा इस पूरे प्रोसेस को। Depositors will go to bank and what will, what will they do? They will deposit surplus cash. Okay, now borrower will come to bank कि भैया मुझे जरूरत है, मुझे लोन दे दो, मुझे जरूरत है, मुझे अपना यू नो बिजनेस खड़ा करना है, मुझे एजुकेशन लोन चाहिए, मेरी माँ बीमार है, मुझे पैसे चाहिए, फॉर एनी पर्पस, घर लेना है, होम लोन, कार लोन, ये लोन, वो लोन, ये लोन, वो लोन, बहुत सारे लोन होते हैं। तो भैया बैंक से बोरोवर बोलेगा, बेचारा परेशान है कि मुझे पैसा दे दो, ठीक है। अब इसको हम लेते हैं फिगर टर्म से। सपोज इन डिपॉजिटर्स ने हजार रुपए जमा कराए, ठीक है, तो बैंक इन्हें ऑफर कर रहा है, बैंक इनको ऑफर कर रहा है for example six percent, six percent rate of interest, ठीक है, छह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट कह रहा है मैं तुमको दूँगा, तो साठ रुपए बनता है। तो यानी कि इनको ये per month, per year, per annum ये दे देगा एक हजार साठ रुपए, ठीक है। अब यहाँ पे बोरोअर कहता है कि मुझे ये लोन दे दो। अब ये बैंक इसको क्या कर रहा है, हजार रुपए लोन दे रहा है, कह रहा है अब तू हजार रुपए लोन ले ले, लेकिन इनको पता है भैया मजबूरी का तो दुनिया फायदा उठाती है, सही कह रही हूँ ना, मजबूरी का तो अपने फायदा उठाते हैं, दुनिया तो छोड़ो अपने ही फायदा उठा जाते हैं रिश्तेदार। <laughs> तो भैया यहाँ पे वो इससे चार्ज कर रहा है बारह percent rate of interest, double. किसी का दस होता है, किसी का ग्यारह होता है, किसी का बारह होता है, किसी का नौ होता है, लेकिन ज्यादा होता है। बारह percent rate of interest charge कर रहा है, तो मतलब कि ये इसको देगा ग्यारह सौ बीस रुपए पर एनम बढ़ा के देगा। बोरोवर इंटरेस्ट देगा ना एक सौ बीस रुपए, इसका इंटरेस्ट कितना हो गया एक सौ बीस रुपए, और यहाँ पे इंटरेस्ट कितना मिल रहा है साठ रुपए, है ना।
तो बैंक की इनकम क्या हो गई बेटा? 1120 माइनस 1060 यानी कि 60 रुपए। आप कहोगे मैम बस 60 रुपए, बेटा हजार रुपए कोई जमा करता है क्या? हजारों लाखों जमा होते हैं, और सिर्फ एक बंदे के नहीं, इतने सारे मल्टीपल अकाउंट्स होते हैं और मल्टीपल लोन लेने वाले होते हैं। इन सबको रेट ऑफ इंटरेस्ट में जो डिफरेंस होता है, तो बेसिकली बैंक का इनकम सोर्स क्या है बच्चों? Difference in rate of interest, जो वो दे रहा है डिपॉजिटर को और जो वो ले रहा है बोरोवर से। आपको पता है आपकी एफडी अगर आप कराते हो, एफडी का मतलब होता है फिक्स डिपॉजिट, उस पर रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा सा ज्यादा होता है। ये लालच होता है क्योंकि लोग क्या करेंगे, एफडी कराएंगे तो वो तोड़ेंगे नहीं, वो पक्का फिक्स कोई मांगने नहीं आएगा पैसा, और वो आगे लोन पे फुल यू नो मजे से चढ़ा सकते। तो ये पैसा जितना भी आता है ना बैंक में, ये अपने पास नहीं रख रहे हैं, अपने पास ये रखते हैं मात्र 15%, कि कोई अचानक हमसे लेने आ जाए तो हमारे पास कुछ तो हो, इनका बस चले तो ये 15% भी दे दें क्योंकि पैसा कमाना है ना। लेकिन इनके ऊपर इनके पापा RBI, reserve bank of India नजर रखते हैं कि तुमने 15% मेंटेन करके रखा है कि नहीं रखा, तो नजर रखते हैं। अदरवाइज इनका बस चले 15% भी निकाल दें, कोई लेने आ जाए पैसे तो कहेंगे कल ले लेना जी, आज नहीं है हमारे पास। समझ रहे हैं आप? चलिए, तो यही आपकी, अ, NCERT की एक इमेज। आई होप आपको यार समझ में आ गया होगा। वैसे मैंने बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश की है, नहीं आया तो इसके ऊपर मैंने 10 मिनट की एक सेपरेट वीडियो भी इसी चैनल पे बनाई हुई है, आप सर्च कर सकते हो कि हाउ डू बैंक्स अर्न करके सेपरेट वीडियो भी बनाई हुई है, आप वहाँ पे भी देख सकते हो। लेकिन वैसे मैंने यही सब समझाया हुआ है उसमें भी, बस ये डिपॉजिटर और बोरोवर की शक्ल अलग है <laughs> वरना मैंने यही सब समझाया हुआ है। तो depositors, people make deposits, people make withdrawals and get interest with the bank. यहाँ पे people take loans and people repay with loan with interest. तो इन दोनों के बीच में इंटरेस्ट रेट में जो डिफरेंस होता है वो होती है बैंक की income. Where does the rest of the deposit money go? The rest of the deposit money is issued by the banks to extend loans to the people. ये अब वो रिटन फॉर्म में लिखा हुआ है। ह्यूज डिमांड होती है बेटा लोन की लोगों के द्वारा, बहुत लोग बैठे हैं यार लोन लेने के लिए। In this way, banks mediate between those who have surplus funds and those who are in need of fund. तो जिनके पास पैसा बहुत ज्यादा है उनसे ये पैसा लेते हैं, जिनके पास पैसे की कमी है उनको ये पैसा देते हैं। तो they are act as an, they all, all the banks act as a mediator between the persons who are having surplus cash and between the, uh, the person having no cash, less cash.
Less money. The difference between, ये देखो ये answer, the difference between what is charged from the borrower and what is paid to the depositor is the main source of income. यार कोई भी कमेंट में यही नहीं लिखेगा कि मैम आप आगे से हट जाया कीजिए थोड़ी देर, हम नोट कर लेंगे। बेटा आपको पूरी पीपीटी मिलेगी, ये वन शॉट है, मैं इसको वेस्ट नहीं करना चाहती। पूरी पीपीटी आपको science and fun की ऐप पे इस फ्री क्लासेस के सेक्शन में आपको मनी इकोनॉमिक्स के कॉलम में आपको money and credit का वन शॉट की वीडियो, साथ में ये पूरी की पूरी पीपीटी आपको लगी हुई मिल जाएगी। व्यू पीडीएफ कीजिए और देखिए आराम से मस्ती नोट्स, आराम से नोट कीजिए। अभी मैं हट हट के आपको नोट करने के लिए नहीं दूंगी, मैं पहले बता रही हूँ। कहीं यार कमेंट में लिख देते हो मैम आप हटते नहीं हो, मैम आप सुनते नहीं हो, मैम अब ये नहीं, एक फ्लो होता है टीचर का, बने रहने दो। यार मैं कुछ लिखवा रही हूँ तो लिखने को बोलूंगी कि लिख लो बच्चों, ऐसा तो कुछ मैं लिखवा नहीं रही, सब लिखा ही हुआ है। और मैं आपको ये लाइनों लुइनो लगी हुई नहीं वीडियो दूँ, पीपीटी दूंगी, मैं आपको बढ़िया दूंगी। लो मैं अभी भी हटा देती हूँ क्योंकि यार वो बैंक वाली चीज़ मुझे नहीं हटानी है, वो तो देनी है आपको। तो टू डिफरेंट क्रेडिट सिचुएशंस। अभी देखिए, अभी हम लोग ऑलमोस्ट मनी की बात करते हुए आ रहे थे, लोन एक्टिविटीज़ की बात की है हमने, लेकिन अब हम थोड़ा सा उधार की तरफ मुड़ गए हैं, मुड़ चुके हैं हम उधार की तरफ, second part of the chapter की तरफ। I hope आपको मनी, पैसा, क्यों पैसा पैसा करती है, क्यों पैसे पे तू मरती है, समझ में आ गया होगा, है ना भाई। अब हम चलते हैं two different credit situation. Credit situation मतलब उधार की सिचुएशंस। तो बेटा, a large number of transactions in our day-to-day activities involve credit in some form or other. मैंने आपको नारियल पाने वाले भैया का एग्जाम्पल दिया, वो भी तो लोन था, उधार था। Credit refers to an agreement in which the lender supplies the borrower with the money, goods or services in return for the promise of future payment. आपको पता है यार, जितनी भी ये फैक्ट्रीज होती हैं, आप अगर इलेवेंथ क्लास में कॉमर्स लोगे तो you will maintain records of some people, like other books नाम से एक चैप्टर आएगा जिसमें आप लोग बिल्स बनाएंगे और उन बिल्स में आपको पता चलेगा कि फैक्ट्री में जितना भी सामान होता है, रॉ मटेरियल्स होता है, वो कैश पे नहीं आता, वो आता है क्रेडिट पे। यानी कि वो आपको, आप कॉल करोगे, इतना रिफिल्स भेज देना, हाँ भैया इतना लकड़ी भेज देना, वो आपके घर, आपके फैक्ट्री के आगे ट्रक भर के भेज देगा, वो आपसे पैसे नहीं मांगेगा, वो आपको बिल दे के चला जाएगा और आप उसको बाद में वो पैसे दे दोगे। ऐसे चलता है सारा फैक्ट्री का काम। तो ये क्या है, फ्यूचर पेमेंट करने का वादा है कि हम आपको देंगे पैसा।
तो अब क्रेडिट जो है, जो उधार है, ये कुछ लोगों की जिंदगियों में बहुत ही अहम पॉजिटिव रोल प्ले करता है, लेकिन कुछ लोगों की जिंदगी में ये नेगेटिव रोल भी प्ले करता है। क्योंकि बेटा हर एक चीज में है कुछ अच्छाई तो इसमें बुराई भी है ना भाई। तो यहाँ पे हम उसी अच्छाइयों और बुराइयों के बारे में बात करने वाले हैं। पॉजिटिव रोल सली, ये भी आपकी क्लास, आपकी NCERT का ही एग्जाम्पल है, मैं पिक्चर पेस्ट करके लाई हूँ सारा कुछ। सलीम एक शू मेकर है जो लोन लिए है अपनी, you know, uh, उसको एक ऑर्डर मिला है, बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है एंड उसको पूरा करने के लिए ही टुक a loan. At the end of the month Salim is able to deliver the order और उस लोन से उसने क्या किया, उसने अपना ऑर्डर कंप्लीट किया और उसने उस ऑर्डर को पूरा फुलफिल कर दिया और उससे उसने पैसे भी कमा लिए और पैसे कमा के उसने लोन का you know interest वगैरह सब चुका दिया। तो basically in the first case Salim obtains credit to meet the working capital needs of production. यार उसको रॉ मटेरियल चाहिए था, उसको जो कुछ भी चाहिए था, उस लोन से वो सारा सामान खरीद के लाया, उसने उस लोन से वो जो, जो भी उसको ऑर्डर मिला था बनाया, उसने मार्केट में उसको बेचा, उसने पैसा कमाया, उसने लोन भी चुका दिया और उसको मार्जिन भी बच गया। तो इस तरीके से क्या हुआ, क्रेडिट ने उसको हेल्प किया उसकी एक्सपेंसेस को मीट करने में, उसके प्रोडक्शन को टाइम पे करने में और उसकी इनकम को इंक्रीज करने में। इसीलिए क्रेडिट एक वाइटल, एक अहम रोल प्ले करता है और एक पॉजिटिव रोल प्ले किया सलीम की सिचुएशन में, है ना भाई। फेस्टिव सीजन है यार, सलीम को भैया तीन हजार पेयर ऑफ शूज का ऑर्डर मिला है, वो कर पाएगा? वो कर पाया और वो पैसे कमा बैठा। लेकिन वहीं स्वप्ना जी के केस में इन्होंने नेगेटिव रोल प्ले किया। स्वप्ना जी एक स्मॉल फार्मर है जो कि ग्राउंडनट उगाती हैं तीन एकड़ की जमीन पे। उन्होंने एक मनी लेंडर से लोन लिया अपनी एक्सपेंसेस को कंप्लीट करने के लिए, ये सोच के हार्वेस्ट अच्छी होगी और वो पैसा वापस कर देगी और पैसा कमा भी लेगी बेच के उस हार्वेस्ट को। Midway through the season crop जो थी उस पे कीड़े लग गए और क्रॉप खराब हो गई। दो Sapna, uh, sprays her crops with expensive pesticides, it makes little difference. She is unable to repay the money lender. माना उसने भैया पेस्टिसाइड वगैरह छिड़के पैसों से खरीदे हुए, लेकिन भैया हो गया कुछ, खराब हो गई उसकी फसल। अब वो मनी लेंडर को पैसे भी नहीं दे पा रही और वो उधार में फंस गई, क्योंकि इंटरेस्ट भी बढ़ रहा है, प्रिंसिपल अमाउंट तो वही रहता है, इंटरेस्ट बढ़ता रहता है इन लोगों का। मनी लेंडर यानी कि इनफॉर्मल से लिया है, वो तो वैसे ही रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत हाई चार्ज करते हैं।
तो भैया it is a normal crop this year but the earnings are not enough. तो अगली बार वो फिर से करती है, फ्रेश लोन लेती है, कल्टीवेशन करती है, लेकिन उसका जो उधार है उसने दोबारा उधार लेके किया ना, तो वो किसमें फंस जाती है, एक डेट ट्रैप में फंस जाती है, एक उधार के जाल में फंस जाती है। तो she has to sell a part of the land to pay off the debt. उसको अपनी ज़मीन बेचनी पड़ती है उस डेट को चुकाने के लिए, क्योंकि उसके पास और कोई चारा नहीं होता। यहाँ पे जो क्रेडिट है उसने एक नेगेटिव रोल प्ले किया, उसने एक विलन का रोल प्ले किया स्वप्ना जी की ज़िंदगी में, लेकिन सलीम जी की ज़िंदगी में वो एक फरिश्ता बन के आए और उन्हें बहुत, you know यार, मैं मानती हूँ कि लोन एक बहुत अच्छी चीज़ है लोगों के लिए, क्योंकि मैं देखती हूँ आज लोग, लोगों के हाथ में आईफोन है, हर एक के हाथ में, मे-, मेरे जैसे गरीब के हाथ में भी आईफोन है, और लोगों के हाथ घरों में टीवी है, फ्रिज है, ये सब पॉसिबल हुआ लोन की वजह से। आज लोग किस्तें बनवा सकते हैं, ज़ीरो परसेंट इंटरेस्ट पे, अ, सामान ले सकते हैं, बस आपको किस्तों में पे करना है, उसको पचास हज़ार की चीज़ है, आपको पाँच पाँच हज़ार की दस महीने की किस्त बनानी है, एंड बस हो गया यार। आप मानोगे नहीं, मैंने, मैंने आई थिंक उन्नीस साल की उम्र में पहली अपनी स्कूटी खरीदी थी, अ, लोन पे। तब ज़ीरो परसेंट नहीं था, मुझे बहुत एक्स्ट्रा अमाउंट पे करना पड़ता, लेकिन एटी थाउजेंड कुछ की मैंने स्कूटी पड़ी थी मुझे, वो सिक्सटी फाइव सिक्सटी एट की होती है, लेकिन इंटरेस्ट के साथ वो मुझे काफ़ी, क्योंकि मैंने किश्तें बहुत कम बनवाई थी, मेरी किश्तें थी पर मंथ आई थिंक अट्ठारह सौ कुछ रुपए की बस, तो वो काफ़ी लंबे समय तक चली थी, आई थिंक दो से तीन साल चली थी, कुछ डाउन पेमेंट देने के बाद। लेकिन यार उन्नीस साल में एक स्कूटी भी खरीदना मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी, विदाउट एनी हेल्प, अपनी इनकम से, अपनी कमाई से। तो at that time I was earning little bit, but I thought कि अगर मुझे अपने इनकम को बढ़ाना है, क्योंकि मैं होम ट्यूशन्स लेती थी और मेरा सारा का सारा टाइम जो था वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट लेने में या पैदल भागने में निकल जाता था। यस, मैं पैदल इधर से उधर भागा, बहुत पहले समय की बात है, 2013 जब मैंने अपना एडु-, पढ़ाई, पढ़ाने में करियर स्टार्ट किया, आज से दस साल पहले, अम, 2013 में मैंने ट्वेल्थ के एग्जाम्स दिए थे और रिजल्ट आने से भी पहले I started अर्निंग, मैंने पढ़ाना शुरू किया, होम ट्यूशन्स लेने शुरू की थी। और जब मैं होम ट्यूशन्स लेती थी तो मैं, मुझे आज भी याद है, मैं सेक्टर सेवन से, रोहिणी से सेक्टर फाइव ऐसे पैदल भागती हुई जाती थी, क्योंकि दस मिनट का समय होता था। एंड, uh, धूप होती थी, तीन बज रहे होते थे, तीन बजे का टाइम होता था। I am feeling nostalgia <laughs> but, uh, मैं भागते हुए जाती थी और वहाँ पे मेरी क्लास खत्म होती थी पाँच बजे और मैंने साढ़े पाँच की क्लास रखती थी, बल्कि वो सेक्टर नौ आती थी। फिर, फिर मैं भागती थी, मैं वो छोटे हाथी जैसी, अ, ट्रांसपोर्ट चलती है, प-, पाँच रुपये टिकट लगती है, वो लेती थी, फिर उधर भागती थी और साढ़े पाँच की रखती थी ताकि मैं साढ़े पाँच से साढ़े छः की लेके एक और ट्यूशन पकड़ सकूँ। तो ऐसे मैं भागा करती थी इधर से उधर, इधर से उधर, कब, अ, पैदल जाती थी पहले, फिर थोड़ा सा पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे आए, आर टी वी वगैरह ले ली पाँच रुपये की, देन उसके बाद थोड़ा रिक्शा पे आए धीरे धीरे, देन उसके बाद मैंने सोचा, घर पे बात करी, अपने भाई से बात करी, मैंने कहा यार अगर मुझे अपनी इनकम को बढ़ाना है, मुझे टाइम सेव करना पड़ेगा और मैं जो मेरे पंद्रह पंद्रह मिनट करके इधर उधर जाते हैं उससे मेरी एक घंटे की एक ट्यूशन लग जाएगी, मैं उससे अर्न कर पाऊंगी। तो फिर मैंने स्कूटी लेने का सोचा और मैंने वो स्कूटी लोन पे ली। तो लोन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। At the age of nineteen years मैंने वो स्कूटी खरीदी, जुपिटर आज भी है मेरे मम्मी के घर पे वो स्कूटी, मेरी सिस्टर चलाती है छोटी। एंड uh, वो मैंने खरीदी थी एटीन हंड्रेड पर मंथ की किश्त बनी थी, कुछ ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड के करीब मैंने डाउन पेमेंट दी थी। एंड उसमें भी बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं अभी आपके बारे कोलेटरल लगता है, कोलेटरल मतलब सिक्योरिटी, सिक्योरिटी क्या, मैंने उनको ब्लैक चेक, ब्लैंक चेक्स दिए थे। तो मैंने उस टाइम में बच्ची थी, मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा मैं आपको ब्लैंक चेक दे रही हूँ, अगर आपने कुछ भी अमाउंट भर के निकला निकाल लिया तो तो मुझ पर हंसे टी वी एस के शोरूम वाले, कहते मैम हम ऐसे इतना बड़ा शोरूम खोल के बैठे हम ये सब थोड़ी करेंगे। बच्ची थी, मेरा ये सवाल था, मैंने पूछ लिया कि यार ब्लैंक चेक ले रहे हो, साइन वाइन करवा के बस कुछ भी अमाउंट भर लोगे तो क्या होगा। <laughs> तो डेट वेट डलवाई थी बस उनने पर मंथ की, पाँच चेक लेते हैं उसके बाद वो अपने आप डिडक्ट होता रहता है। एंड uh, उन्होंने डाउन पेमेंट ली थी एंड uh, उन्होंने मेरे से सैलरी स्लिप ली थी कि मैं एक्चुअली एक वो एक फॉर्मेलिटी होती है uh, कि मैं एक रेगुलर इनकम कमा रही हूँ कि नहीं कमा रही, क्योंकि अगर मैं नहीं कमा रही होंगी तो मुझे लोन क्यों देंगे। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने की थी। लेकिन लोन ने मेरे लाइफ में उस स्कूटी को लाके मेरी इनकम को बढ़ा दिया था, तो एक पॉजिटिव रोल प्ले किया था। लेकिन यहाँ पे स्वप्ना की लाइफ में नेगेटिव रोल प्ले किया एंड सलीम की लाइफ में पॉजिटिव रोल प्ले किया। तो क्रेडिट कईयों की लाइफ के लिए बहुत अच्छा है, कई लोग लोन लेके डूब जाते हैं, कई लोग लोन लेके संवर जाते हैं, है ना भाई। तो हमने होम लोन लिया, हमने घर खरीदा तब भी हमने होम लोन लिया, दुनिया लेती है। एजुकेशन लोन लेते हैं यार लोग, बाहर जाके पढ़ते हैं और लोन लेके जाते हैं। तो in rural areas the main demand for credit is for crop production. Rural area में जो मेन डिमांड होती है आ, क्या कहते हैं लोन की, वो होती है क्रॉप को प्रोड्यूस करने के लिए, क्रॉप प्रोडक्शन के लिए। तो crop production involves considerable cost on seeds, fertilizers, pesticides, water, electricity, repair of equipment, इस सब चीज़ों के लिए। तो there is a minimum stretch of three to four months जिसके अंदर इस टाइम में फार्मर को इनपुट्स चाहिए होते हैं। तो farmers usually take crop loans at the beginning of the season और उसको वो हार्वेस्ट के बाद रीपे कर देते हैं। Repayment of the loan is crucially dependent on the income of the farmer from farming. तो जैसी उनकी इनकम होगी उस अकॉर्डिंग वो उस लोन को रीपे कर पाएँगे। अब सलीम और स्वप्ना जी के केस में डिफरेंस क्या है? Why did they need credit? To complete the production on time, to meet the expenses of cultivation. What was the risk? If he would not deliver shoes, then he will lose the order. और यहाँ पे फेलियर ऑफ द क्रॉप उनका रिस्क था। आउटकम क्या हुआ? उन्होंने टाइम पे शू डिलीवर किया और काफी प्रॉफिट कमाया, लेकिन यहाँ पे उनकी क्रॉप फेल हो गई और वो डेट ट्रैप में फंस गई। क्लियर बच्चों इतना? आई होप क्लियर होगा यार, मैंने तो अपनी दिल से एक कहानी भी सुना दी, तो आई होप आप लोगों को क्लियर होगा। पानी वानी पी लीजिए क्योंकि अभी चैप्टर बचा है, टर्म्स ऑफ क्रेडिट बचा है, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बचा है, लेकिन हमने एक शॉर्ट में इसको खत्म करना है बच्चों।
हम्म। मुझसे मेरे एडिटर भैया पूछते हैं कि मैम ये जो आप पानी पी रहे हो डिलीट करना है क्या? मैंने कहा क्यों यार, पढ़ाते हुए पानी नहीं पी सकते क्या? पानी तो पी सकते हैं, पानी तो तुम भी तो पीते होगे पढ़ते हुए, तो हम पढ़ाते हुए भी पी सकते हैं भैया, इसमें क्या एडिट करना। रॉ रखते हैं यार, एकदम बढ़िया, अंगड़ाइयाँ लेते हुए पढ़ाते हैं हम। चलिए terms of credit, terms of credit का मतलब देखिए बेटा, अभी मैंने आपको मेरी स्कूटी लेने वाली कहानी सुनाई, उसमें मैंने आपको बताया कुछ टर्म्स। उन्होंने मुझसे पूछा कि कितने मंथ्स की इंस्टॉलमेंट बनेगी, आप कितना डाउन पेमेंट देंगे। उन इंस्टॉलमेंट में भी ऑप्शंस थे, आप थ्री थाउजेंड पर मंथ देंगे, आप टू थाउजेंड पर मंथ देंगे, आप फाइव थाउजेंड पर मंथ देंगे। आप जितना ज़्यादा अमाउंट पे करेंगे उतनी जल्दी आपका वो लोन खत्म हो जाएगा और रेट ऑफ इंटरेस्ट भी कम रहेगा। तो और हाँ, ऐसा भी होता है अगर मेरे पास जल्दी पैसे आ जाते तो मैं रीपे जल्दी भी कर सकती हूँ, ये भी एक ऑप्शन होता है। तो terms of credit are basically the terms on which we have took the loan, we have took the credit. So terms of credit is a set of conditions under which a loan is given. It may include the mode of payment, कि कैसे हम उसको रीपे करने वाले हैं, इंटरेस्ट रेट कि कितना इंटरेस्ट चार्ज होगा हम पे, ड्यूरेशन ऑफ द क्रेडिट कि कितने समय में ये लोन उतारूँगी मैं, और भी कंडीशंस। तो every loan agreement specifies an interest rate which at which the borrower must pay to the lender along with the repayment of the principal amount. कि भैया मैंने वो स्कूटी ली अगर पैंसठ हजार की, तो उसके ऊपर मैंने ये कितना हजार कर दिया मैंने, छः लाख पचास हजार, पैंसठ हजार की, तो उसमें मेरे को अभी भी याद है एट्टी कुछ की पड़ी थी मुझे, तो पंद्रह हजार के करीब मैंने रेट ऑफ इंटरेस्ट पे किया था। लेकिन अब बहुत सारी चीज़ें हैं जो zero percent rate of interest पे मिलती हैं बच्चों। तो in addition lender may demand collateral. Collateral क्या होता है भैया? वन मार्क का क्वेश्चन आता है, ये टू मार्क का क्वेश्चन आता है एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है। तो बेटा ये एक असेट होता है। असेट मतलब ओन्ड बाय द ओनर, जो लोन ले रहा है उसकी कोई चीज। अगर आप होम लोन ले रहे हो तो घर के कागज तब तक नहीं मिलेंगे जब तक लोन पूरा नहीं होगा। मेरी स्कूटी की एक चाबी उन्हीं के पास थी, आरसी नहीं दी थी उन लोगों ने मुझे दो साल तक जब तक मेरा लोन रीपे नहीं हुआ। मैंने तो उसके बाद भी नहीं ली, मैं गई नहीं थी, बड़ी दूर जाके लेनी पड़ी थी। तो यार that the borrower owns and uses this as a guarantee until the loan is repaid. खाना वाना लगा हुआ है क्या मेरे यहाँ पे? ठीक है, तो भैया ये गारंटी होती है कि जब तक लोन रीपे नहीं होगा तुम ये रख लो, और अगर मैं नहीं दे पाया लोन या दे पाई लोन तो ये कागज अपने पास ही रखना भैया, फिर क्या करें।
If the borrower fails to repay the loan, the lender has the right to sell that collateral to obtain that money. Of course, आप मुथूट फाइनेंस सुना होगा आपने, जिसमें आप you know गहने रख के आते हो और आपको वो कैश दे देते हैं। तो अगर आप कैश रीपे नहीं कर पाओगे तो आपका गोल्ड बेच देंगे और अपना पैसा निकाल लेंगे। हमेशा कोलेटरल लोन अमाउंट से ऊपर की लेते हैं वो, वो हलवा नहीं खा रहे वहाँ बैठ के, वो इतनी बड़ी कंपनी चला रहे हैं, वो आपको लोन दे रहे हैं, उनको पता है इस लाइन में रिस्क होता है, तो वो कोलेटरल आपसे लोन अमाउंट से ज्यादा का ही लेके रखते हैं, तो आप ही लॉस में रहने वाले हो। कहीं आपको लग रहा हो ठीक है ना गोल्ड बेच दो, अरे यार तुमने जितने का लोन लिया उससे ज्यादा का ही गोल्ड रखा होगा, समझ रहे हो? हमें वो रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा के उतने का पड़ता है, लेकिन एक्चुअल में जो प्रिंसिपल अमाउंट है उस अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो कोलेटरल ज्यादा ही होती है। Now terms of credit comprise interest rate, अरे बार बार क्यों बता रहे हो यार, हाँ डॉक्यूमेंटेशन होती है प्रॉपर, जैसे मैंने आपको बताया सैलरी वगैरह पूछी थी मुझसे, and the may mode of repayment, कैसे रीपे करोगे, if the borrower fails to repay the loan the lender has the, ये बार बार क्यों आ गया ये, सॉरी यार बच्चों पता नहीं क्या हो रहा है। कोलेटरल क्या होता है उसकी कंप्लीट डेफिनेशन लिखी हुई है। Collateral is an asset that a borrower own, जैसे कि जमीन, बिल्डिंग, व्हीकल, भेड़ बकरियाँ, डिपॉजिट विद बैंक्स भी, and uses this as a guarantee to a lender until the loan is, कि भैया ये गारंटी है, इसको रख ले, मुझे लोन दे दे, ये मैं दे के वापस छुड़ा के ले जाऊँगा। तो different sources of credit are, कहाँ कहाँ से आप लोन ले सकते हो, उधार ले सकते हो। बैंक्स हैं, ट्रेडर्स हैं बड़े बड़े जो उधार देते हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं, लैंडलॉर्ड्स हैं, मनी लेंडर्स हैं जिनका काम ही मनी देना है, रिलेटिव एंड फ्रेंड्स भी हैं बच्चों जिनसे आप उधार ले सकते हो, है ना भाई। थोड़ा दोस्ती यारी में चलता है, लेकिन आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट भी देना पड़ता है, कहीं लेते हैं आपसे। तो reasons for not giving loans by the bank to some individuals और ग्रुप्स, ऐसा क्या कारण है जो लोन्स नहीं दिए जाते कई इंडिविजुअल्स और ग्रुप्स को बाय बैंक्स। तो बेटा जी banks require proper and legal documentations and collateral as security. बेटा बहुत लोगों का होम लोन पास नहीं होता, कार लोन पास नहीं होता, लोन पास करवाना पड़ता है और बहुत रफड़े भी होते हैं। गवर्नमेंट बैंक से तो लोन पास होना और मुश्किल होता है, उस पर रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा सा कम होता है तो लोग प्रेफर करते हैं मिल जाए, लेकिन बहुत मुश्किल से मिलता है। वो बहुत बारीकी से डॉक्यूमेंटेशन, रिक्वायरमेंट, नीडीनेस देखते हैं तभी वो लोन देते हैं। तो यहाँ पे the borrowers who have not repaid previous loans, आपको पता है बैंक स्टेटमेंट तक मांगते हैं, ट्रांजेक्शन्स होनी चाहिए कि आप मनी का लेन देन करते हो, कि अगर आप मनी को सिर्फ सजा के बैठे हुए हो तो आप कहाँ से लोन का ये you know cut होते हैं जो संभाल पाओगे। तो बैंक की पूरी स्टेटमेंट लगती है। मेरे जब मैंने स्कूटी ली थी मैंने बताया ना, तब भी लगी थी।
तो previous loans the banks might not be willing to lend them further. तो भैया बैंक उनको नहीं देंगे, एक पुराना लोन तो चुकाया नहीं, मेरा लोन का यार एक सिंपल सी सिनेरियो है, आपके पास आपका दोस्त, आप 10वीं कक्षा में हो, आपका बेस्ट फ्रेंड आता है, कहता है भाई मुझे 5 रुपए दे दे, आप दे दोगे, जा ले जा, ऐश कर, वापस भी मत करियो। 5 रुपए ले कौन ले क्यों रहा होगा, लेकिन वो तो मन में सोचोगे कहीं यार ये सिगरेट विगरेट पीने तो नहीं लग गया, भाई वो भी उससे महँगी आती होगी शायद, या जो भी तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा वो छोड़ो, लेकिन कहने की बात यह 5 रुपए आप दे दोगे, 10 रुपए दे दोगे, मैं कहती हूँ 50 भी दे दोगे, लेकिन वो आपके पास कल आता है, कहता है भाई 100 रुपये दियो, तुम दे दोगे, लेकिन अंदर से तुम्हें लग जाएगा 100 दे चुका यार, पहले भी 50 लिए थे, अभी तक इतने दिए नहीं। एक बार को आप 100 भी भूल गए, लेकिन वो आपके पास आता है भाई मुझे ना 50,000 रुपये दे दे, तो आप बोलोगे भाई किस मुंह से, तू कुछ कमा रहा है, तू मुझे वापस कैसे करेगा। ये सोचोगे ना आप मन में कि मैं इसको लोन दे तो दूं, लेकिन ये मुझे वापस करेगा, ये कैसे कर पाएगा, इसके पास कोई इनकम ही नहीं है। जैसे स्कूटी देने वालों ने सोचा ये तो बच्ची है, ये कहाँ से मेरा पैसा वापस करेगी, तो सैलरी स्लिप लेके आओ, दिखाओ अपनी बैंक की स्टेटमेंट, तभी उन्होंने मुझे लोन दिया। When they saw I am earning, when they saw I have a bank statement, I have transactions, then only. तो the borrowers who have not money, तो भैया those entrepreneurs who are going to invest in a business with high risk, they might not be willing to lend. तो जो लोग रिस्क लेने के लिए तैयार नहीं है यार, वो लोग लेंड नहीं कर सकते, क्योंकि इस लेंडिंग की गेम में बहुत तगड़े वाला रिस्क होता है मेरे बच्चों, मेरी जान। चलिए कॉपरेटिव्स की बात कर लेते हैं। बिसाइड बैंक एक और मेजर सोर्स है, लेकिन वो थोड़ा सस्ता भी होता है rate of interest wise, rural areas में प्रेफर करते हैं कॉपरेटिव्स, सोसाइटीज या कॉपरेटिव्स। मेंबर्स जो होते हैं कॉपरेटिव सोसाइटीज के, ये अपने रिसोर्सेज को, अपनी इनकम को पूल करते हैं एंड ये नीडी पर्सन को काफ़ी you know reasonable rate of interest पे प्रोवाइड करते हैं loan. There are several types of cooperative possible such as farmer cooperatives, weaver cooperatives, industrial workers cooperatives. ये अपने you know group वालों को लोन देते हैं। Krishak cooperative functions in a village near Sonpur. It has 2300 farmers as members. तो ये कृषक कोऑपरेटिव नाम का एक संस्था है जिसके अंदर कितने सारे फार्मर्स हैं बच्चों, 2300 फार्मर्स हैं। ये डिपॉजिट एक्सेप्ट करते हैं, फार्मर्स अपने सरप्लस इनकम को वहाँ पे पूल करते हैं, इकट्ठा करते हैं। Then by putting these deposit as collateral it obtains large loan from the bank. और ये इस सबको ये एज अ कोलेटरल रखते हैं और ये लोन ले लेते हैं। These funds are used to provide loans to members. Once loan is repaid, another lending round begin. तो किसी को भी उन 2300 फार्मर में से नीड है, जिस जिसको भी नीड है उस पूल्ड इनकम में से वो क्या करते हैं, लोन प्रोवाइड करते हैं।
एंड फिर वो लोन जब रीपे हो जाता है तो आप दोबारा भी लोन ले सकते हो। तो कृषक cooperative provide loan for the purchase of agriculture implements, loan for cultivation and agricultural trade, fishery, loans for construction activities, houses, यानी कि इन सब एक्सपेंसेस को पूरा करने के लिए ये कृषक सोसाइटी जो है वो लोन प्रोवाइड करती है नीडीज को। चलिए भाई कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं बच्चों। अब इसके क्वेश्चंस आप मुझे कमेंट्स में बताएंगे इस फिलिंग द ब्लैंक्स का, आई विल नॉट आंसर। तो why do lender ask for collateral while lending? Because collateral act as a security for the lender as if the borrower unable to repay the loan, the lender can revive that amount by selling that collateral. है ना भाई, वो रिवाइव कर लेगा अपना अमाउंट भैया। Uh, given that a large number of people in our country are poor, does it in any way affect their capacity to borrow? तो इसके लिए बेटा कोऑपरेटिव्स बनाए गए हैं, यू नो, कोऑपरेटिव बनाए गए हैं। Filling the blanks, choosing the correct options. While taking a loan, borrowers look for easy terms of credit. This means low rate of interest या हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो ऑब्वियसली बात है बेटा, ये तो भैया आप लोगों ने आंसर लिख दिया होगा अभी तक। तो प्रेफर करते हैं, uh, low rate of interest, uh, easy conditions for repayment, less collateral and documentation required हो। तो ये सब प्रेफर किया जाता है। इजी गोइंग सा लोन रहना चाहिए इस चीज़ों के लिए। देख लो बच्चों, कोई नहीं कराएगा आपको ये छोटे-छोटे क्वेश्चंस भी, कोई भी नहीं कराएगा, हम सब करवा रहे हैं आपको बीच-बीच में से।
चलिए अब हम बात कर लेते हैं सेक्टर्स ऑफ क्रेडिट के बारे में। देखिए बेटा, दो मेजर सेक्टर्स होते हैं, दो बड़े-बड़े। एक होता है फॉर्मल सेक्टर ऑफ क्रेडिट, एक होता है इनफॉर्मल सेक्टर ऑफ क्रेडिट। पता है money and credit मैंने आधे घंटे में भी कराया हुआ है, एक घंटे में भी कराया हुआ है, लेकिन ये लेक्चर और डेप्थ में है क्योंकि अभी आपके बोर्ड एग्जाम बहुत दूर है। बोर्ड एग्जाम जब तक आएंगे हम आधे आधे घंटे में भी करा देंगे चैप्टर, माइंड मैप से भी पढ़ा देंगे आपको, तो tension not, why fear when Reema ma'am is here, don't worry. तो फॉर्मल, फॉर्मल में आते हैं आपके बैंक्स और कॉपरेटिव्स। फॉर्मल क्यों? क्योंकि proper rules and regulations, documentations, collateral के साथ लोन प्रोवाइड किया जाता है। फिर आते हैं आपके बेटा इनफॉर्मल, जहां कोई रूल रेगुलेशन नहीं होता, money lenders, traders, employers, relatives, friends आते हैं आपके इनफॉर्मल सेक्टर में। फॉर्मल सेक्टर ऑफ इंडिया की बात कर लेते हैं। अब इस फॉर्मल सेक्टर में काम करता है sources of credit as per thousand of rural households in, ये 2012 के अकॉर्डिंग यार कोई वो दे रखा है डेटा कि 33% लोग जो है मनी लेंडर से ले रहे हैं, 25% कमर्शियल से ले रहे हैं, 25% कोऑपरेटिव से ले रहे हैं, रिलेटिव एंड फ्रेंड से 8% ले रहे हैं, और एजेंसी से 2% ले रहे हैं, लैंडलॉर्ड से 1% ले रहे हैं और, और एजेंसी से 5% ले रहे हैं। मनी लेंडर से ज़्यादा ले रहे हैं क्योंकि रूरल एरियाज है ना, लोगों के पास डॉक्यूमेंटेशन होती नहीं है, उनको फर, उनको बस मजबूरी में लेना पड़ता है उनसे लोन। चलिए, ये तो छोटे से बाल हैं। हाँ, तो role of RBI in formal sector. बेटा जी आरबीआई मैंने बताया था पप्पा है, सब बैंकों के पप्पा हैं आरबीआई, पप्पा जी, ठीक है। सिस्टम चलता है इनका हर बैंक में, ये हर बैंक का सिस्टम हैंग करते हैं। आरबीआई क्या करते हैं, हर एक बैंक का सिस्टम हैंग करके रखते हैं, उनको देखते हैं, उन पे नजर रखते हैं, तो इनका अपना ही एक सिस्टम चलता है। और बोलते हैं सिस्टम के रह, <laughs> सिस्टम के अंदर रहना पड़ेगा, नीचे रहना पड़ेगा हर बैंक को, क्योंकि ये काम करते हैं एज अ फादर जिसके बच्चे हर बात मानते हैं। तो आरबीआई इंश्योर करता है कि bank give loans not just to profit making businesses, बल्कि छोटे कल्टीवेटर्स, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रियलिस्ट को भी ये लोन प्रोवाइड करें। Banks also have to submit the report regarding the lending, interest rate charged on loan to RBI. कहीं ये ना हो ना भाई, ये अमीरों को तो भैया ज़्यादा लोन देने के चक्कर में थोड़ा सा कम रेट ऑफ इंटरेस्ट ले रहे हैं, गरीबों से ज़्यादा ले रहे हैं ताकि वो लोन ही ना लें और पैसा बच जाए इनका, तो ऐसा ना कर रहे हो तो पूरी रिपोर्ट सबमिट करनी पड़ती है आरबीआई जी के आगे। तो banks have to maintain a minimum cash balance out of the demand deposits they have with RBI.
Performs this function in order to control the liquidity in market कि भैया ये ना हो कि पैसा अमीरों के हाथ में ही चला जाए और गरीबों के हाथ में कुछ भी ना लगे। इस चीज़ को मेंटेन करने के लिए आरबीआई ये सब करती है, नज़र रखती है। अब हम बात कर लेते हैं इनफॉर्मल सेक्टर के बारे में। तो they can lend at whatever interest rate they choose. Of course informal है, कोई देखने वाला नहीं है ना उनके ऊपर, तो आरबीआई जी बैठी है, लेकिन इनके ऊपर कोई भी नहीं है। No organization to supervise, there is no one to stop them from using unfair. यार अगर वो लोन रीपे नहीं कर पाएंगे तो उसको बंदी बना लेंगे, उसको, उसको स्लेव बना लेंगे, उसको मारने की धमकी देंगे, नो कुछ भी कर सकते हैं। तो ये आपका दूसरा ग्राफ है यार, जिसके अंदर बता रखा है कि इनफॉर्मल और फॉर्मल से कितने सेक्टर, कितने लोन लिए जा रहे हैं। ब्लू इज फॉर, uh, इनफॉर्मल, तो ये इनफॉर्मल से 85% है पुअर हाउस होल्ड, और प-, uh, percent from formal is just 15, uh, with few assets वाले 53 47, तब भी देखो इनफॉर्मल वाले ज़्यादा हैं। यहाँ पे आपके इनफॉर्मल वाले कम हो गए, जहाँ पे अच्छे खासे हाउस होल्ड हैं, और रिच वाले तो इनफॉर्मल से बहुत कम लेते हैं। तो डिफरेंस दे रखा है बच्चों फॉर्मल इनफॉर्मल में। Very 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 important exam point of view से बच्चों। Low rate of interest, high rate of interest. Collateral देना जरूरी है, कोलेटरल की आवश्यकता नहीं है। आरबीआई नजर रखती है, आरबीआई नजर नहीं रखती है, कोई नजर नहीं रखता है। डॉक्यूमेंटेशन चाहिए, डॉक्यूमेंटेशन नहीं चाहिए, कम चाहिए। बहुत फॉर्मेलिटीज होती है, कोई फॉर्मेलिटीज नहीं होती है। बैंक कोऑपरेटिव एग्जाम्पल है, friend, family, relative, money lender सब इसके एग्जाम्पल है। तो 5 नंबर का भी आ जाता है क्वेश्चन, बहुत आसान है। For these reason bank cooperatives को लेंड करना जरूरी है, इनको एक्सपैंड करना जरूरी है, इनको अपनी डॉक्यूमेंटेशंस को कम करना जरूरी है, ताकि बेटा ये डेट ट्रैप में ना फंसे गरीब लोग, ये चंगुल में ना फंसे इन, इन, अ, दुष्ट मनी लेंडर्स के। इससे क्या होगा, this will lead to higher incomes. अगर ये ऐसा करेंगे तो हायर इनकम होंगी, बहुत सारे लोगों के पास you know variety of needs को पूरा करने की इच्छा है वो पूरी हो जाएगी, वो क्रॉप्स उगा सकेंगे, बिजनेस कर सकेंगे, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज बना सकेंगे, ऑल्सो वो नई इंडस्ट्रीज और ट्रेड भी कर पाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल पिछले बार के बोर्ड के एग्जाम में आया हुआ। Cheap and affordable credit is crucial for the country's development. Explain बच्चों, ये इसका आंसर है कि क्यों सस्ता अगर होगा तो लोग डेवलप होंगे, स्टैंड ऑफ लिविंग बढ़ेगा, वो बिजनेस कर पाएंगे, वो ट्रेड कर पाएंगे, इंडस्ट्रीज बना पाएंगे और देश के लिए इनकम कमा पाएंगे। Okay, What are the differences between formal and informal sector? Already explained. Why should credit at reasonable rates be available for all? Already explained. देख लो यार बच्चों। Should there be a supervisor such as RBI that looks into the loan activities for informal sector? Why would its task be quite difficult? तो बेटा होना तो चाहिए, लेकिन इनफॉर्मल में और फॉर्मल में डिफरेंस मेजर यही है। और इनफॉर्मल में अगर कोई होगा तो वो नहीं मैनेज कर पाएगा, क्योंकि वो सरकार की नज़र में है ही नहीं। वो तो छोटे छोटे घरों में छुप के बैठे हैं छोटी छोटी दुकानें खोल के बैठे हैं बच्चों। तो why do you think that the share for formal sector credit is higher for the richer? क्योंकि बेटा उनके पास डॉक्यूमेंटेशन है, उनके पास नॉलेज है, उनके पास एजुकेशन है और वो ये सब डॉक्यूमेंटेशन वगैरह कर सकते हैं, कोलेट्रल है उनके पास। वहीं पुअर हाउस होल्ड के पास नॉलेज नहीं है, डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, जिसकी वजह से वो प्रेफर करते हैं कि यार कौन पड़ेगा इन झंझटों में, इससे अच्छा हम इनफॉर्मल सेक्टर से ही लोन ले लेते हैं। ठीक है बच्चों, अब आता है बच्चों आपका सेल्फ हेल्प ग्रुप्स। नाम क्या कह रहा है? सेल्फ हेल्प ग्रुप्स। पाँच नंबर का डायरेक्ट क्वेश्चन इस टॉपिक से, five marks. Self help groups खुद की हेल्प करे। औरतों का झुंड होता है, या आदमी साइड में क्यों बैठे हैं? औरतों का झुंड होता है, घरेलू औरतें, हाउस होल्ड्स, पंद्रह से बीस, बीस से पच्चीस औरतें। बेसिक आइडिया है फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करने का। ऑर्गेनाइज किया जाता है रूरल एरियाज में, स्पेशली वुमेन के बीच में। जैसे आपने कृषि कोऑपरेटिव में देखा था ना, फार्मर्स आके पूल कर रहे हैं और उन फार्मर्स को प्रोवाइड किया जा रहा है लोन, सेम वैसा ही कंसेप्ट है। औरतें बैठती हैं, अपने घर का जितना भी बचा कुचा पैसा होता है, लाइक जो वो सेव करती हैं वो लेके आती हैं और जिसको नीड है उसको वो लोन प्रोवाइड करती है। कुछ सेल्फ हेल्प ग्रुप्स इतने फेमस हो जाते हैं कि उनको बैंक्स भी लोन देने को तैयार हो जाते हैं विदाउट कोलेट्रल या बहुत लेस कोलेट्रल पे भी। तो it collect saving of the members. It बेटा ये वो सवाल है, ये वो टॉपिक है जो मैं आपको पेपर के दिन बोर्ड के सुबह पाँच बजे भी करा रही हूँ। इस बार हमारे, हमने science and fun ने पाँच बजे की सीरीज चलाई, morning at five A M sessions on the day when the exams were about to happen. Fourteen March को SST का एग्जाम था सुबह पाँच बजे, अट्ठारह हज़ार बच्चे थे लाइव में बैठे हुए उस टाइम पे। एंड, uh, ये उसमें भी ये सवाल था। तो ये वो सवाल है, फॉर्मल इनफॉर्मल, क्रूशियल वाला, क्रेडिट वाला, ये वाला, ये उस दिन वाले सवाल है। सेविंग करते हैं, लोन प्रोवाइड करते हैं विदाउट कोलेट्रल, टाइमली लोन देते हैं, reasonable rate of interest charge कर लेते हैं। ऑल्सो एक प्लेटफॉर्म है जिसमें वो अपने बेचारे यू नो औरतें परेशान होती हैं, वो घर की बातें भी कर लेती हैं थोड़ी बहुत। ग्रामीण बैंक ऑफ बांग्लादेश भी हमें एक बिगेस्ट सक्सेस स्टोरीज बताता है, जहाँ पे बहुत गरीब लोग काफ़ी ऊंचे बढ़ गए इन लोन्स की वजह से। इनके फाउंडर थे professor Mohammad Yunus, one marker question, जो कि नोबेल प्राइज विनर भी थे। 2006 में उन्होंने नोबेल प्राइज जीता था। Grameen Bank of Bangladesh in 2018 has over 9 million members in about 81,600 villages spread across Bangladesh. पूरे बांग्लादेश की बात की जा रही है। The poor women have proved to be reliable borrowers. उनने बोरो किया, अपने बिजनेस स्टार्ट किया और सक्सेसफुली इन बिजनेस को चलाया भी।
ये रही इनकी कहानी और ये रहा उनका कहना कि if credit can be made available to the poor people. देखो यार सिंपल सा कंसेप्ट है, लोन किसको चाहिए? अमीरों को नहीं, गरीबों को चाहिए, क्योंकि उनको डेवलप होना है। तो अगर क्रेडिट अवेलेबल होगा पुअर पीपल के लिए कम टर्म्स एंड कंडीशंस पे, अप्रोप्रिएट टर्म्स एंड कंडीशन पे, तो millions of small people will with their millions of small pursuits, dreams can add up to create the biggest developments and do wonders. उनके छोटे-छोटे सपने आपके लोन से पूरे हो सकते हैं, ये उनका कहना था। तो उनको लोन दीजिए, ये बताया गया था। इसी के साथ हम अपने चैप्टर को जल्दी से सम अप कर लेते हैं कि हमने क्या पढ़ा इस चैप्टर में। फिर एक बार NCERT क्वेश्चंस भी बचे हैं, I know, वो डिस्कस करेंगे। सम अप कर लेते हैं। We studied the modern forms of money, कैसे वो बैंकिंग से लिंक्ड है। हमने एक साइड देखा डिपॉजिटर्स की और दूसरी साइड देखी बोरोवर्स की भी। हमने देखा इकोनॉमिक एक्टिविटीज में लोन्स और क्रेडिट क्या रोल प्ले करते हैं, पॉजिटिव भी करते हैं, नेगेटिव भी करते हैं। क्रेडिट को दो भागों में देखा हमने, फॉर्मल और इनफॉर्मल में। टर्म्स ऑफ क्रेडिट भी देखी, फॉर्मल और इनफॉर्मल में वैरी करती है। हमने ये भी देखा कि कैसे फॉर्मल सेक्टर जो है उसको बढ़ाना हमारे लिए एक, एक इंपॉर्टेंट टास्क बन चुका है। एंड पुअर को भी उतना ही फॉर्मल सेक्टर में शेयर मिलना चाहिए जितना कि रिच पीपल को मिलता है। Both these steps are important for development. तो ये पूरा चैप्टर था आपका money and credit theoretically wise. I have completed each and every topic from the NCERT. Now it's time to discuss the NCERT questions. कुछ क्वेश्चंस मैं आपको कमेंट्स में आंसर करने के लिए दूंगी, कुछ मैं यहाँ पे डिस्कस करूंगी, डिस्कस करूंगी क्योंकि मेरी लाइफ में मैं इनके क्वेश्चंस लेके आने वाली हूँ। स्टे ट्यून्ड, जुड़े रहना है। तो in situation with higher risk credit might create further problems for the you know for the कुछ कट गया यहाँ पे, कुछ नहीं, बहुत कुछ कट गया यहाँ पे, ऐसा लग रहा है। कीप करते हैं, एक सेकेंड, एक सेकेंड बच्चों, अब कुछ नहीं हो सकता क्या? हो तो सकता है, नहीं यार मैं समझ गई यार, क्वेश्चन समझ गई मैं, कोई बात नहीं, हम समझ गए हैं बच्चों। क्वेश्चन यही कह रहा है कि भैया हायर रिस्क है क्रेडिट का, लेकिन ये प्रॉब्लम भी क्रिएट कर सकते हैं, तो यहाँ पे आपको बतानी होगी इसकी नेगेटिव रोल बच्चों, कि कभी-कभी क्रेडिट जो है वो प्रॉब्लम भी क्रिएट कर देता है। तो स्वप्ना की कहानी, how does money solve the problem of double coincidence of wants, because it will act as a medium of Exchange. यहाँ पे आप बता दीजिएगा शू वाली कि शू वाला शू बेचेगा, पैसे लेगा, वीट वाले के पास जाएगा, पैसे देगा और वीट ले लेगा। How does banks mediate between those who have surplus cash? Very important question. देखो मैं ना आपको एक सीक्रेट बताती हूँ यार, हम लोग ना बहुत अलग-अलग बुक्स के बारे में बात करते हैं। आज ही मैं एक कमेंट पढ़ रही थी कि मैम कभी आपने एडुकार्ट के क्वेश्चंस कराए, कभी आपने ओसवाल के क्वेश्चन कराए, कभी आप एग्जाम आइडिया के कराते हो, तो आप बता दो कौन सी बुक बेहतर है। आप लोगों की वजह से हम बुक डिसाइड नहीं कर पाते। यार एक बात बताओ, हम यहाँ बैठे हैं आपको वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस कराने के लिए, तो मैं वैरायटी ऑफ बुक्स तो लूंगी ना कि नहीं लूंगी। लेकिन मैं आपको बताऊं, अगर एक बच्चे को सच में अच्छे मार्क्स लाने हैं तो NCERT के questions are enough, are more than enough. बस लैंग्वेज चेंज हो जाती है। देखो यार, इस NCERT क्वेश्चन में से ये क्वेश्चन कितनी बार बोर्ड में आया है, जो मैंने अभी आपको पूरा चार्ट बनवाया, आंसर थियोरेटिकली लिखा हुआ है बीच में। Look at ten rupee note, इस पे क्या लिखा है, तो भैया अलग अलग भाषाओं में दस रुपये लिखा है। मैं धारक को दस रुपये देने का वादा करता हूँ, ये लिखा है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का ठप्पा लगा हुआ है, महात्मा गांधी जी की फोटो बनी हुई है। Why do we need to expand formal sources of credit in India? अभी किया हमने, क्योंकि पुअर पीपल को इसकी नीड है, वो डेट ट्रैप में नहीं फंसेंगे अगर ये होगा तो, वो इंप्रूव करेंगे। बेसिक आइडिया क्या है एसएचजीज का, अभी बताया, to provide loan at low rate of interest to rural households women. What are the reasons why the banks might not be willing to lend to certain borrowers? ये भी बताया, क्योंकि उनके पास डॉक्यूमेंटेशन नहीं होगी, उनके पास यू नो कोलेटरल नहीं होगा, तो ये कारण है जिसकी वजह से वो उनको लोन नहीं देते होंगे। Uh, Manav needs a loan to set up a small business. On what basis will Manav decide whether to borrow from the bank or the money lender? तो बेटा इसका आंसर है, मतलब आप प्रॉपर स्टेटमेंट में लिखोगे कि वो क्या देखेगा, वो देखेगा टर्म्स ऑफ क्रेडिट, जहां उसको इजी लगेंगी, कोलेटरल कम लगेगा, वो वहां ऑप्ट कर लेगा। In India about 80% of farmers are small farmers who need credit for cultivation. Why might banks be unwilling to lend to small farmers? क्योंकि बेटा वो लो-, वो कोलेटरल प्रोवाइड नहीं करते हैं, no collateral. What are the other sources from which the small farmers can borrow? तो बेटा जी money lenders, traders, relative, friends. Explain with an example how the terms of credit can be unfavourable for the small farmer. तो बताइए वो डॉक्यूमेंटेशन वाला पॉइंट, कोलेटरल वाला पॉइंट, क्योंकि उनको डॉक्यूमेंटेशन नहीं आती, वो पढ़े लिखे नहीं है, उनके पास कोलेटरल होता तो वो क्यों लोन ले रहे होते। Suggest some ways by which small farmers can get cheap credit. तो they should be you know informed, और जो फॉर्मल सेक्टर है उसको थोड़ा कोलेटरल, थोड़ा डॉक्यूमेंटेशन कम करना पड़ेगा। Majority of the credit needs of the dash households are met from informal sources. Majority of the credit needs of the Poor households किससे मीट होती है? इनफॉर्मल सोर्सेज से। हमने डेटा भी पढ़ा। Dash cost of borrowing increase the debt burden. हाँ, ओहो, इसका आंसर आप लोग कमेंट्स में देंगे, इसका आंसर आप लोग कमेंट में देंगे। कौन इशू करता है करेंसी नोट्स, लिखेंगे आप ट्वेल्थ का question number second third. Banks charge a higher interest rate on loans than what they offer on lending to the borrower, depositor को जितना देते हैं। डैश इज एन एसेट, ये भी आप आंसर देंगे, बताइए डेफिनेशन है। Dash is an asset that the borrower owns and uses as a guarantee. यहाँ पे हम लिख देते हैं ऑन डिपॉजिट्स, ना कि लेंडिंग। डिपॉजिट्स पे जितना देते हैं उससे ज्यादा वो लेंडिंग पे चार्ज करते हैं। Choose the most appropriate answer. In a SHG, most of the decision regarding savings and loan activities are taken by bank members या नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन। तो बेटा जी मेंबर्स, वो सारे मेंबर्स लिख मिल के ही सारे डिसीजंस लेते हैं। Formal sources of credit does not include what? Bank, cooperative, employers. तो बेटा जी एम्प्लॉयर्स, क्योंकि फॉर्मल में बैंक्स और कोऑपरेटिव्स तो आते हैं। इसी के साथ बच्चों हमारा पूरा money and credit चैप्टर होता है खत्म, खलास। रात का एक बजने वाला है, मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, तुमको लग रहा हो अगर, रुको मैं तुमको समय दिखाती हूँ बच्चों, देख लो बच्चों टाइम हो रहा है twelve fifty one, twelve fifty one is the time and we have completed our money and credit chapter. तो बस आपको क्या करना है, ध्यान से सुन लीजिए। इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन आंसर आपको नोटबुक पे लिखने हैं, जो भी मैंने आपसे डिस्कस किए हैं। जो भी डाउट है आप कमेंट्स में लिख दीजिएगा। वो कमेंट, वो जो डाउट्स हैं वो मैं एक नोटबुक पे नोट करके अब मैं जब लाइव आऊंगी, एवरी फ्राइडे मैं रात को नौ बजे लाइव आती हूँ SST के लिए, every Monday ashu sir live आते हैं साइंस के लिए, एवरी सैटरडे अशांक सर लाइव आते हैं मैथ्स के लिए, एवरी ट्यूसडे दीपिका मैम आती है लाइव इंग्लिश के लिए, एवरी, अ, थर्सडे सोना मैम आती है लाइव बायोलॉजी के लिए। हम सब आ रहे हैं लाइव आपके लिए। और वेडनेसडे को आप सभी के लिए साइंस का वन शॉट भी आता है, एकदम धमाकेदार वाला, एकदम एक्सपेरिमेंट वाला। तो पूरे हफ्ते हम लोगों ने आप लोगों को पैक किया हुआ है, तो उस सब के साथ आप लोग जुड़े रहिए। उस कमेंट्स को मैं लिखूंगी और अगली लाइव में आप लोगों से मैं वो सारे के सारे डाउट्स ले लूँगी, तो कमेंट्स में लिख लीजिएगा। और आपको कैसा लगा ये चैप्टर ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में, और नेक्स्ट चैप्टर कौन सा चाहिए वो भी बताइएगा। आई थिंक एग्रीकल्चर आप लोग डिमांड कर रहे हैं, वो मैं करवा दूंगी। और सिलेबस की वीडियो अपलोड कर दी है जिसके अंदर मैंने अपडेटेड सिलेबस बता दिया है 10th का, जो भी आपके डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। एंड, एंड, एंड लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। तो see you all in the next chapter, next one shot soon. Bye bye everyone, पढ़ते रहना है। Good luck.